नमस्कार, आप देख रहे हैं UP Tak और आपके साथ मैं हूं सुषमा। जैसा कि आपने टाइटल देखा, टाइटल है एमएलसी चुनाव को लेकर अखिलेश यादव की रणनीति पर। अखिलेश यादव ने एक बड़ी रणनीति चली है, जातीय कार्ड खेला है। अब तक जो चार नाम सामने आ रहे हैं, जिसमें से माना जा रहा है कि इन चारों का तय है विधान परिषद जाना समाजवादी पार्टी की तरफ से। उसमें एक दलित, एक मुस्लिम और एक गैर यादव और एक यादव ओ बी सी का नाम देखने को मिल रहा है। तो ये जो जातीय कार्ड अखिलेश यादव की तरफ से चला गया है, और इसमें देखिए क्षेत्रीय बैलेंस भी एक दिखाई देता है। जो एक मुस्लिम नाम बताया जा रहा शाहनवाज खान का, वो सहारनपुर यानी वेस्टर्न यूपी से बताए जा रहे हैं। दूसरी तरफ जो दलित नाम बताया जा रहा है पूर्वांचल से, आजमगढ़ से, जिनका नाम पहले भी आपने सुना था, लोकसभा उपचुनाव को लेकर चल रहा था, चर्चा में था। वहीं यादव जो नाम है वो है करहल सीट पर जो पहले थे सोबरन सिंह यादव, उनके बेटे मुकुल यादव का नाम, और गैर यादव में स्वामी प्रसाद मौर्य का नाम। अब सवाल ये है कि इन समीकरणों के जरिए क्या अखिलेश की नैया पार होगी या बीच मझधार होगी, क्योंकि राजभर की भी नाराजगी का सामना करना पड़ सकता है। इस पर हम चर्चा करेंगे। हमारे साथ प्रशांत है, हमारे सहयोगी अनुपम मिश्रा जी वरिष्ठ पत्रकार, इनसे हम बात करेंगे। तो सबसे पहले प्रशांत, प्रशांत ये जो चार नाम हम बता रहे हैं इसमें से दो नाम तो बिल्कुल कंफर्म है, और बाकी दो नाम जो हैं उन पे भी क्या मुहर लगाते, एकदम फाइनल करते हैं उनको?
आ, ये लगभग सुषमा लगभग तय ही है जो चार नाम आपने बताए, और समीकरण जो अखिलेश यादव ने यहाँ पर जो सोचा है, एक मुस्लिम, एक दलित, एक यादव और एक अन्य पिछड़ा वर्ग, यानी कि मोस्ट प्रोबेबली जो कि स्वामी प्रसाद मौर्य ही जो होंगे। तो ये समीकरण पे चर्चा पहले से थी, हालांकि उस आज से तीन दिन पहले तक ये अंदाज़ा किसी को नहीं था कि आजमगढ़ से जो कैंडिडेट अखिलेश यादव ने बैठाला है बलिहारी बाबू के बेटे को, अब उनको ये एमएलसी बना देंगे, क्योंकि आजमगढ़ में बाईपोल है, शायद ये भी एक फैक्टर है। और दूसरी बात, कहीं ना कहीं दलितों पर भी अखिलेश यादव का फोकस है, और ये फोकस अभी से नहीं है, चुनाव से पहले से शुरू हो गया था। जिस तरीके से इंद्रजीत सरोज और समेत कई दलित नेताओं को पार्टी में लाए थे, एक बाबा साहब अम्बेडकर वाहिनी भी अखिलेश यादव ने समाजवादी पार्टी में बनाई थी, समाजवादी पार्टी में उसका गठन किया था। तो तभी से उम्मीद थी, अखिलेश यादव की कोशिश तभी थी कि बसपा का जो वोट बैंक छिटक रहा है वो उनकी तरफ आ जाए। हालांकि चुनाव में ऐसा देखने को नहीं मिला, बीजेपी की तरफ शायद बसपा का वोट करता रहता है। अब एमएलसी चुनाव के जरिए अखिलेश यादव ने कोशिश करी है कि दलित भी उनके साथ जोड़ें, जो कि समाजवादी पार्टी का पहले से एक बेस वोट माना जाता था यादव और मुस्लिम, वो उस उसका उन्होंने रिप्रेजेंटेशन अपना देने जा रहे हैं वो उसमें। और, और जो साथ में जो दो लोग और जो होने जा रहे हैं उसमें आपका एक दलित हो जाएगा और एक अन्य, क्योंकि स्वामी प्रसाद मौर्य चुनाव हार गए थे और कहीं ना कहीं उनको भी एडजस्ट करना था, क्योंकि उनको बाकी गैर यादव ओबीसी का भी ध्यान रखना है, जिनकी आबादी बहुत बड़ी संख्या में है और बहुत इम्पोर्टेंट उनका रोल है उन जातियों का, क्योंकि उन्होंने बीजेपी को की जीत में भी काफी अहम भूमिका रही है। तो ऐसे में अखिलेश यादव को उनको भी एडजस्ट करना था और स्वामी प्रसाद मौर्य खुद भी इसका ऐलान कर चुके थे कि वो नामांकन करने जा रहे हैं, तो वैसा ही होने जा रहा है। और लेकिन इसमें एक चीज इंटरेस्टिंग है कि इसमें इमरान मसूद की सीट अभी फंसती हुई दिख रही है।
बिल्कुल, हाँ।
इमरान मसूद जो कांग्रेस से समाजवादी पार्टी में चुनाव से पहले आए थे, उनका विधानसभा में टिकट भी नहीं हो पाया, उसके बाद राज्यसभा में भी उनको तवज्जो नहीं मिली और अब लग रहा है कि शायद विधान परिषद में भी उनका जाना मुश्किल फिलहाल तो यही लग रहा है।
हम्म।
अगले अगले कुछ घंटे में बात हो जाए तो हो जाए, वरना नब्बे परसेंट तो अब यही लग रहा है कि इमरान मसूद उस लिस्ट में नहीं होंगे। और ऐसे में इमरान मसूद के हो सकता है वो बगावती तेवर या अपना कोई बयान वो जारी करें, जो कि वो पहले पहले भी इस बात को लेकर संकेत उन्होंने दिए थे जब टिकट उनका कट रहा था, तब बीच में ये सुनने में आया था कि शायद वो बसपा चले जाएं या कांग्रेस वापस चले जाएं। ऐसा नहीं हुआ, उन्होंने इंतजार करना ठीक समझा, शायद उनको एक कमिट किया गया था कि उनको आगे ध्यान रखा जाएगा, लेकिन फिलहाल तो नहीं लग रहा कि उनका ध्यान एमएलसी चुनाव में रखा गया।
चलिए अब यहाँ पर अनुपम जी, अनुपम जी सवाल यही है कि किनके किनके पत्ते कटे, किन किन के किनके मतलब महत्वाकांक्षाओं पर विराम लगा, वो बात तो अलग है, लेकिन ये जो आपको चार नाम दिखाई दे रहे हैं फिलहाल, यादव के तौर पर मुकुल यादव का नाम है, गैर यादव के तौर पर स्वामी प्रसाद मौर्य का नाम बताया जा रहा है, मुस्लिम के तौर पर सरफराज खान के बेटे शाहनवाज खान का नाम बताया जा रहा है, दलित के तौर पर आपने देखा कि किस तरह से सुशील आनंद का नाम है यहाँ पर। तो ये जो जातीय समीकरण बैठाने की कोशिश की जा रही है अखिलेश यादव की तरफ से, वो क्या कहती है?
सुषमा देखिए, स्वामी प्रसाद मौर्य परसों ट्वीट करते हैं कि कल यानी सात तारीख को नामांकन फाइल करेंगे और कल उनको नामांकन फाइल करने से अखिलेश यादव रोक देते। ये एक ये दिखाता है कि अखिलेश यादव और समाजवादी पार्टी विधान परिषद चुनावों को लेकर कितना ज्यादा प्रेशर में और कितना ज्यादा तनाव में। स्वामी प्रसाद मौर्य का ना सबसे पक्का नाम, जैसे अभी आप कह रही थी कि कौन से नाम पक्के हैं और किन नामों पे मंथन हो रहा है, तो जो नाम पक्के माने जा रहे थे वो तो एक सोबरन सिंह यादव का माना जा रहा था क्योंकि उन्होंने करहल की सीट छोड़ी थी अपनी अखिलेश के लिए। दूसरा एक जो एकदम कंफर्म नाम माना जा रहा था स्वामी प्रसाद मौर्य का माना जा रहा था। उन्होंने खुद परसों ट्वीट करके इसकी जानकारी दी, अपने समर्थकों को लखनऊ बुलाया और सात तारीख को अपने नामांकन की बात कही और कल उनको नामांकन नहीं भरने दिया गया। माना जा रहा है स्वामी प्रसाद मौर्य के, देखिए इसमें कहाँ कहाँ जब सुशील आनंद की बात आती है तो उनका ना सिर्फ दलित कार्ड है बल्कि आजमगढ़ में वो बहुत एक इंपॉर्टेंट फैक्टर प्ले कर रहे हैं। उनके पिताजी बसपा के संस्थापक मेंबर रहे थे, तो सुशील आनंद को हटाना इनको मुश्किल होगा। शाहनवाज खान फिर आजम खान के नजदीकी हैं, उनको भी हटाना इनके लिए मुश्किल होगा। और अगर वो चाहें कि शाहनवाज खान को हटा के इमरान मसूद को अगर एकोमोडेट कर लें तो ये होने वाला नहीं है, क्योंकि आजम खान, उन्होंने देखा है कि अब आजम खान ने अपनी नजदीकी की पूरी कीमत रामपुर में भी वसूली और विधान परिषद में भी वसूल रहे हैं, तो ये दोनों तो आप हटा नहीं सकते। रह गई सोबरन सिंह यादव की बात, उन्होंने सीट ही आपके लिए छोड़ी थी। अब एक ले दे के एक सीट बची वो स्वामी प्रसाद मौर्य के लिए, उसके लिए ओम प्रकाश राजभर भी बहुत ज्यादा नाराज हैं, उसके लिए महान दल के केशव मौर्य भी, केशव प्रसाद केशव केशव मौर्य कौन है वो भी बहुत नाराज, केशव दो मौर्य वो भी बहुत नाराज है।
हम्म हम्म केशव देव मौर्य, हाँ केशव देव मौर्य, हाँ
अब दो दो मौर्य लीडर्स को अकोमोडेट करना अखिलेश के लिए भी बड़ा मुश्किल पड़ रहा है। इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट बात मुझे नजर आ रही है कि अपना खुद ट्वीट करने, अपने समर्थकों को लखनऊ बुलाने और सात तारीख को अपना नामांकन बताने वाले स्वामी प्रसाद मौर्य को कल नामांकन नहीं भरने दिया गया।
हम्म
तो मान के चलिए कि जैसा कि हम समाजवादी पार्टी में आजमगढ़ में देखा, रामपुर में देखा कि आखिरी मोमेंट तक अखिलेश असमंजस का, अनिर्णय का और कंफ्यूजन का शिकार रहते हैं।
जी
अब इसमें फिर वो एकदम लास्ट मोमेंट पे कोई चेंज कर दें तो बड़ी बात है।
अच्छा, आप देखिए देखिए यहाँ पर जो बात थी कि आ, कई सारे नाम थे जिसमें सहारनपुर से सहारनपुर से क्योंकि अब यहाँ ये शाहनवाज खान का नाम आया है, तो वहां पर इमरान मसूद का नाम था जिनका टिकट विधानसभा में कटा था। वो कांग्रेस छोड़कर समाजवादी पार्टी में आते तो उनको जब टिकट नहीं मिलता है तब ये कहा जाता है कि उनको समझा लिया गया है कि उनको विधान परिषद भेजा जाएगा, लेकिन विधान परिषद में भी उनको टिकट नहीं दिया गया है। तो इसको लेकर भी कई सारे सवाल हैं। और यहाँ पर एक हमारे दर्शक है लेमन मस्क, वो कह रहे हैं कि इमरान मसूद एम पी का चुनाव लड़ेंगे। सहारनपुर की सियासत में इमरान मसूद को आप कतई नकार नहीं सकते हैं। और आप इस तरह से समझिए कि जब सत्रह का चुनाव हुआ था और कांग्रेस को महज दो सीटें मिली थी, तो वहां से तो वो इमरान मसूद की वजह से ही मिली थी, तो उस पश्चिमी यूपी में तो इमरान मसूद का वर्चस्व सहारनपुर उसके आसपास के जिलों में बहुत है। वहां के खासतौर पर मुस्लिम जो वोटर्स हैं, मुस्लिम जो आबादी है, उसमें काफी उनका असर है। तो हमारे साथ और भी कुछ मेहमान जुड़ेंगे, लेकिन जो हम लगातार बात कर रहे हैं कि ये जो नाराजगी है, चाहे वो ओम प्रकाश राजभर की नाराजगी जिसका जिक्र अभी अनुपम सर कर रहे थे, या फिर केशव देव मौर्य महान दल के जो नेता हैं उनकी नाराजगी, क्या वो भारी पड़ सकती है? प्रशांत प्रशांत सवाल वही है, सबसे मूल सवाल है कि मझधार से पार होंगे, ये कार्ड उनको पार करेगा या फंसाएगा, दिक्कत यहाँ पर बढ़ाएगा अखिलेश के लिए?
ये अभी फिलहाल तो ये लग रहा है कि दिक्कत बढ़ सकती है, क्योंकि जब आपके पास सत्ता नहीं होती है, आप विपक्ष में होते हैं, तो सेम वही कांग्रेस का जो हाल है कि राज्यसभा में उनको भेजने थे तो गुलाम नबी नहीं जा पाए, तमाम लोग नहीं जा पाए और इमरान प्रतापगढ़ी चले गए, प्रमोद तिवारी चले गए और बहुत सारे नाम चले गए, सुरजेवाला चले गए। तो वैसे ही अब जो नहीं जा पाए उनकी नाराजगी जग जाहिर है, कांग्रेस में चल रहा है। कुछ सिमिलैरिटी आपको समाजवादी पार्टी में भी आप थोड़ा थोड़ा समझ सकते हैं, आने वाले दिनों में हो सकती है, क्योंकि अगर आपने किसी को कमिट कर दिया है, फॉर एग्जाम्पल इमरान मसूद को, और अगर आप जैसे कि उनका दावा है या उनके समर्थकों का दावा है, और लेकिन उसके बावजूद भी अगर उनको नहीं भेजा जा रहा है तो कहीं ना कहीं ये मुश्किलें बढ़ने वाली। दूसरा एक अपडेट दे दूंगा, केशव देव मौर्य काफ़ी नाराज़ हैं और हो सकता है कि वो शायद अभी कहना अभी कन्फ अभी it's too early to say, but हो सकता है कि आने वाले दिनों में उनकी ये बगावती तेवर खुल कर दिखे मीडिया में। और यही कुछ इमरान मसूद का भी होने वाला है। कल मेरी उनसे बात हुई तो उन्होंने इस बात को, मैंने पूछा कि अगर अगर ऐसा आप क्या आपसे संपर्क किया गया, तो उन्होंने कहा भी मेरे पास तो कोई कॉल नहीं आया है। तो मैंने अगर उनसे मैंने आखिरी में एक सवाल पूछा, अच्छा ये बताइए अगर कॉल नहीं आता है और फिर क्या रहेगा आपका आगे का कदम, तो उन्होंने बड़ा अपने ही अंदाज में, जो कि इमरान मसूद का अंदाज जाना जाता है, उन्होंने अपने अंदाज में कहा कि दर, हम दरी बिछाने वाले लोग हैं, दरी बिछाएंगे आगे और क्या करेंगे। तो मतलब उनका कहीं ना कहीं कहना था कि हमें साइडलाइन किया गया, आगे भी साइडलाइन होते रहेंगे। तो उन्होंने भी एक बगावती तेवर का इशारा किया है, लेकिन एक आखिरी उम्मीद जरूर है कि शायद आखिरी आखिरी मोमेंट में कुछ हो जाए। अगर नहीं होता है तो इमरान मसूद के भी बगावती तेवर सबके सामने आएंगे। और क्यों, और बात इमरान मसूद की इमरान मसूद की कहीं ना कहीं जायज़ भी है, जब उनको विधानसभा टिकट नहीं मिला हो। और आपने भी एक अच्छा पॉइंट बोला सुषमा यहाँ पे कि कांग्रेस की सात सीटें दो हज़ार सत्रह में आई थी, उसमें दो सीटें जो थी वो इमरान मसूद के गढ़ से आई थी। और इमरान मसूद आज की तारीख में भी सहारनपुर और उसके आसपास पकड़ रखते हैं और यूपी की सियासत में उनकी एक अपनी पहचान है, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब अखिलेश यादव उनके बजाय आजम खान के किसी करीबी को देते हैं या किसी अन्य मुस्लिम नेता को उतारते हैं, ये समाजवादी पार्टी की अपनी रणनीति हो सकती है। लेकिन नो वन can deny कि इमरान मसूद एक एक मतलब एक एस्टेब्लिश नेता नहीं है।
जी
बाकी चुनाव में जीत हार और सब एक अलग चीज हो गई।
हाँ, अच्छा, एक सवाल प्रशांत, बिल्कुल इस पे हम चर्चा करते रहेंगे। एक सवाल यहाँ पर बीजेपी को लेकर भी पूछा जा रहा है, अपर्णा यादव को लेकर बहुत सारे सवाल, और एक हमारे जो दर्शक हैं अच्युतानंद, वो पूछ रहे हैं कि अपर्णा क्या बीजेपी की तरफ से एमएलसी कैंडिडेट हो सकती हैं?
जो जानकारी अभी मिली है सुषमा, उस हिसाब से तो अभी कुछ क्लैरिटी इसको लेकर नहीं है, क्योंकि बीजेपी को पहले उन मंत्रियों को एडजस्ट करना है जिनको मंत्री तो बना दिए संगठन से लाके या बाहर से लाके, और उनको एमएलसी भी बनाना है।
हाँ हाँ
पहले पांच तो ना, नाम वही हो गए, बाकी क्या नाम है जिन लोग के मतलब सदस्यता खत्म हुई है पिछली बार और जिन लोगों को कमिट पहले से कर रखा था तो उनको भी एडजस्ट करना है। तो अपर्णा यादव के चांस तो हैं, लेकिन इतना ज़्यादा अभी कुछ पुख्ता जानकारी नहीं है और अभी बहुत ज़्यादा इस बात पर दावा करना कि वो जा रही हैं ये भी बहुत जल्दबाजी होगी कहना, क्योंकि बीजेपी को ऑलरेडी बहुत सारे लोग को एडजस्ट करना है। अभी समाजवादी पार्टी के एक एमएलसी हैं शत्रुघ्न प्रकाश, उनका कार्यकाल खत्म हो रहा है, जो, जो चुनाव से पहले बीजेपी आ गए थे। ऐसे और भी लोग हैं जिनका कार्यकाल खत्म हो रहा है, तो कहीं ना कहीं बीजेपी के सामने उनको भी एडजस्ट करने की चुनौती है। तो ऐसे में आप मतलब जरूरी नहीं कि अपर्णा यादव को बीजेपी एडजस्ट कर ही ले। हालांकि जब अपर्णा यादव आई थी तो कुछ ना कुछ बात उनसे हुई होगी, कुछ ना कुछ बोला जरूर गया होगा कि आपका ध्यान रखा जाएगा, लेकिन फिलहाल बीजेपी भी उस स्थिति में है या नहीं है ये कहना मुझे लगता है थोड़ा जल्दबाजी होगी सुषमा यहाँ, और हम लोग को थोड़ा वेट करना चाहिए।
जी बिल्कुल, हमारे साथ विमल सिंह भी जुड़ गए हैं। आ, विमल जी जो हैं वो आ, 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 क्या राजनीतिक विश्लेषक हैं, उनसे हम जानेंगे कि आखिर उनका क्या कहना है इस पूरे विषय पर। विमल जी, ये जो मुद्दा है कि जातीय कार्ड तो अखिलेश यादव ने चल दिया, इस जातीय कार्ड के जरिए नाराजगी की भी एक सुगबुगाहट देखने को मिल रही है। ओम प्रकाश राजभर हैं, केशव देव मौर्य हैं, अब क्या यहाँ पर अखिलेश के लिए राह आसान हो गई है इन चार चेहरों की वजह से या मुश्किल और हो गई है?
जी सुषमा जी, देखिए, आवाज आ रही है मेरी?
जी जी
जी देखिए, जो भी राजनीतिक हालात बन रहे हैं और जिस तरह से अब सामने चुनाव भी है और एमएलसी का भी ये सब चल रहा है, लेकिन जहां तक एक जाति और जिस तरह से एक बैलेंस बनाने की जो नीति रहती है राजनीतिक दल की उत्तर प्रदेश में, सब कुछ होने के बावजूद अंत में वहीं पे सुई आके अटकती है कि भाई अब कौन सी जाति को कैसे बैलेंस करना है। इन चीजों से तो खैर राजनीति नहीं उभर पा रही है, थोड़ा उसमें जरूर लचीलापन आया, लेकिन अभी भी वो सोच के साथ सबकी राजनीति चल रही है। तो जहां तक बात है कि इनके जो भी गठबंधन दल के जो भी नेता हैं, अब बैलेंस करने के लिए वो कहाँ तक बैलेंस करेंगे ये तो बहुत दिक्कत की बात है ये। लेकिन जहां तक ये है कि इस चुनाव में हमें लगता है खास करके ये जो उपचुनाव दोनों होने जा रहे हैं, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है बीजेपी के लिए भी और उससे भी ज्यादा महत्वपूर्ण है समाजवादी पार्टी के लिए भी। और जहां तक आजमगढ़ है चाहे रामपुर है, दोनों जगह जिस तरह से जाति कार्ड खेला जा रहा है, लेकिन परिस्थितियां कुछ इस तरह से बन रही है कि बहुत ज्यादा विघटन वोटों में हमें नहीं दिखता है।
हम्म हम्म
जिस तरह से एम वाई वोट कह लीजिए, उसके अलावा जो इनके समर्थक दल हैं, तो कहीं ना कहीं अखिलेश जी की ये थोड़ा साधने की नीति इस बार है, क्योंकि इसमें अंदर अंदर इन्होंने अपने जो भी इनके साथ गठबंधन में जो भी, चाहे राजभर जी हो चाहे केशव प्रसाद मौर्य जी की बात की आपने, और भी जो घटक दल रहे हैं, तो कहीं ना कहीं इनके साथ ये एक इस नीति पे जरूर चल रहे हैं, उनको मनाने की भी कोशिश कर रहे हैं। और कहीं ना कहीं भले ही बहुत लोगों को संतुष्ट तो नहीं कर पाए हैं अपने उसमें, लेकिन जहां तक वोट साधने की बात है उसमें ये जरूर अंदर अंदर प्रयास इन लोग का जारी है कि एक बैलेंस की नीति अपनाएं और एक संघर्षपूर्ण चुनाव हो और एक चुनौती पेश करें। तो अभी तो फिलहाल इस तरह से है कि कोई बहुत ज्यादा बगावत नहीं होने जा रही है, ये हम जरूर कहना चाहेंगे।
हम्म चलिए ठीक है, ठीक है सर। और बहुत बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं कंटिन्यू, बहुत सारे सवाल भी आ रहे हैं। सबसे बड़ी बात है कि लोगों का इंटरेस्ट देखिए कितना है। आ, यहाँ एक सवाल हमारे दर्शक है अभिषेक राकेश सिंह, वो कह रहे हैं कि अखिलेश यादव के एमएलसी चुनाव में दलित कार्ड से क्या बीजेपी के ऊपर प्रदेश अध्यक्ष दलित बनाने का दबाव आ सकता है, ये सवाल है। और क्योंकि ये कहा जा रहा था कि अखिलेश यादव ने जैसे एक बार नाम लिया दलित एक नेता का आजमगढ़ लोकसभा उपचुनाव के लिए, और उसके बाद जो वापसी हुई, तो उसकी वजह से डैमेज कंट्रोल की कोशिश यहाँ एमएलसी में की जा रही है, लेकिन इसका असर क्या बीजेपी पे दिखाई देता है? आ, इस पर अनुपम जी आप क्या कहेंगे?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी को दो हज़ार बाईस के विधानसभा चुनाव में दलितों का बहुत बड़ा समर्थन मिला। अखिलेश यादव भी इस बात को मानते हैं और जानते हैं, समझते हैं, और इसी के चलते आज वो दलित वोट बैंक में खुद भी सेंध लगाने का प्रयास कर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी ने इसके चलते बेबी रानी मौर्य से लेके वो आ, कौन अरुण जो कानपुर के पुलिस कमिश्नर थे, तो
असीम अरुण।
असीम अरुण साहब, जो इन लोग को मंत्री भी बनाया और दलित रिप्रेजेंटेशन ज्यादा से ज्यादा देने का प्रयास भी किया। अध्यक्ष बनेगा नहीं बनेगा इसके बारे में मैं नहीं कह सकता, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के सामने अपना जो मूल वोट बैंक है उसको भी साधने की एक चुनौती रहती है, जिसे ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य कहा जाता है। ब्राह्मणों का नब्बे परसेंट वोट उनको मिला है, क्षत्रिय उनके पास ऑलरेडी एक मुख्यमंत्री है, तो ब्राह्मणों को भी साधने का उनका प्रयास चलता रहता है। पर इसमें दो राय नहीं है कि अखिलेश यादव ने डेफिनेटली इस बार प्रयास किया है कि वो दलितों के वोट बैंक पे अपना भी हिस्सा कुछ चाहते हैं और आजमगढ़ चुनाव के चलते, आजमगढ़ बाईपोल के चलते, जैसा कि हम लोग पहले भी कहते रहे कि आजमगढ़ चुनाव को अखिलेश यादव अपनी पार्टी का, अपनी परिवार की सीट मान के, अपनी प्रतिष्ठा का इशू मान के अपना सब कुछ झोंक रहे हैं उसमें, तो डेफिनेटली वो चाह रहे हैं कि उनको जिस क्वार्टर से भी समर्थन आ जाए। लेकिन सुषमा, मैं फिर से एक बात कहूंगा कि ओम प्रकाश राजभर के पहले से हम बागी तेवर देख रहे हैं।
हम्म
शायद उन्हें इस बात का पहले से ही अंदाजा हो गया था कि अपने बेटे को जो विधान परिषद में भेजने का उनका प्रयास है, जो मंशा है, वो पूरी होती नहीं दिख रही थी।
हम्म हम्म नहीं दिख रही है।
बीच में तो उन्होंने इस तरह करके बयान दिया कि अगर नाराज हो जाएंगे तो मेरा क्या बिगाड़ लेंगे अखिलेश यादव। उधर महान दल के नेता केशव देव मौर्य नाराज हैं, उनको लग रहा है कि साहब एक एक म्यान में दो तलवारें नहीं रह सकती।
हम्म
आज हमने देखा कि स्वामी प्रसाद मौर्य ने जो अपना नामांकन डेट कल के डाली थी, आज के लिए डाल दी, यानी इसको कहीं ना कहीं फिर से हरी झंडी मिल गई है।
हम्म
लेकिन एक बात जो इन सारे उस पर उभर के आ रही है, रामपुर में उभर के आई, आजमगढ़ में उभर के आई और अब विधान परिषद में उभर के आ रही है, विधानसभा के चुनावों में भी उभर के आई। आप देखेंगे जब आप बहुत बड़ा भानुमति का कुनबा जोड़ते हो, तमाम लोग को अपने साथ लेके आते हैं, तो आपको उसकी एक कीमत भी चुकानी पड़ती है।
हम्म हम्म
सरकार में रहते हुए तो आदमी फिर भी लोगों को अकोमोडेट कर लेता है, एडजस्ट कर लेता है। विधान परिषद अखिलेश यादव लगातार पांच साल से विपक्ष में, उनका छठा साल विपक्ष में, उनके पास लोगों को देने के लिए बहुत कुछ नहीं है। विधान परिषद में भी उनकी कितनी ज्यादा हिस्सेदारी, यहाँ तक कहा जा रहा है कि शायद विधान परिषद में उनको विपक्ष के नेता की सीट भी ना मिले, उनकी इतनी कम संख्या होगी। ऐसे में जब आपके पास देने के लिए बहुत रिसोर्सेज नहीं है, आपको चटाने के लिए आपके पास सत्ता की मलाई नहीं है, इसमें तमाम तरह का जो आपके भानुमति का कुनबा जोड़ लगता है, उनको हर समय संतुष्ट रख पाना एक बहुत बड़ी चुनौती।
हम्म हम्म बिल्कुल। और कई सारे यहाँ पर सवाल हैं। सवाल देखिए, एक दर्शक है हमारे जो शिवपाल यादव को लेकर पूछ रहे हैं और ये पूछ रहे हैं कि शिवपाल यादव और उनके सहयोगी वो आ, हाँ ये रहा सवाल आ, कि शिवपाल यादव और उनके सहयोगी क्या क्रॉस वोटिंग करेंगे। आ, शिवपाल यादव को तो मान के चले कि क्रॉस वोटिंग होगी, क्योंकि विधानसभा चुनाव में भी कुछ ऐसा ही हुआ था आ, कि वो जब उनसे पूछा गया कि कौन जीत रहा है तो वो कह रहे थे कि या एक सीट पर सैफई जब वो गए थे इटावा में, तो वहां पर उन्होंने कहा था ये कि कौन जीत रहा, तो बोले जो जीतने वाला होगा वही जीतेगा। तो वहां पर बीजेपी की कैंडिडेट की जीत हो जाती है। तो यही कहा गया कि पहले ही खेल खराब कर दिया था उन्होंने। अब तो क्रॉस वोटिंग होगी, लेकिन और कौन कौन क्रॉस वोटिंग कर सकता है? विमल जी कुछ कहना चाह रहे हैं।
जी सुषमा जी, इसमें एक चीज जरूर हम जोड़ेंगे शिवपाल जी को लेकर के कि जिस तरह से अखिलेश जी ने इस बार जो टिकट वितरण किया, धर्मेंद्र यादव को लाए आजमगढ़ से, और रामपुर में तो खैर आजम खान साहब को तो पूरा लीड वही कर रहे हैं सब कुछ। तो इसमें जहां तक शिवपाल जी की बात है, उनकी क्रॉस वोटिंग की बात, देखिए एम एल सी का चुनाव एक दूसरे तरह का चुनाव होता है।
और विधा ये लोकसभा का चुनाव तो इसमें डायरेक्ट पब्लिक का पार्टिसिपेशन है। तो इसमें जहां तक जिस तरह से धर्मेंद्र यादव को सामने ला करके एक शिवपाल जी को भी साधने की कोशिश है, साधने की कोशिश ये नहीं कि वो साथ में आके मिल जाए हमारे साथ, लेकिन ये जरूर कोशिश है कि विरोध की राजनीति ना करें आजमगढ़ में जाकर के। तो एक बैलेंस बनाने की बहुत बड़ी कोशिश है, जिससे ये दोनों चुनाव जो है काफी इंटरेस्टिंग होने जा रहा है, बहुत अच्छा चुनाव होने जा रहा है, जिसमें कि आपको दिखेगा ऐसा नहीं कि समाजवादी पार्टी बहुत हल्के में आ गई। एक तरफ रामपुर है, वहां पे भी शिवपाल जी जो है आजम खान के साथ आपको दिखेंगे, मंच पे हो सकता है साझा करते हुए ना दिखे तो पीछे से तो जरूर दिखेंगे। और यहाँ पे भी आजमगढ़ में भी धर्मेंद्र जी के साथ जो धर्मेंद्र यादव को लाया गया सामने, उसके पीछे भी बहुत बड़ी सोची समझी ये चीज है, जिसके नाते बाकी घटक दल भी जो हम बात कर रहे थे, ठीक है सत्ता का मलाई नहीं है उनके साथ जैसा अनुपम जी कह रहे थे, वो तो बिल्कुल फैक्ट है। तो इसलिए संघर्ष ज्यादा है अखिलेश जी के लिए, अखिलेश जी को ज्यादा त्याग करने की जरूरत है और बहुत संघर्ष करना पड़ रहा है अपनी पार्टी के कुनबे को संभाल के रखने के लिए। चारों तरफ से उनके ऊपर दबाव है, लेकिन उन दबावों को उन्होंने अपने हाथ जोड़ के जो भी हो जैसे भी हो रिक्वेस्ट करके जरूर बैलेंस करने की वो कोशिश करेंगे कि पार्टी घटक दल इस चुनाव में कम से कम साथ खड़े हों, कि इस चुनाव को वो प्रतिष्ठा का थोड़ा चुनाव इसलिए बना रहे हैं, वो दिखाना चाहते हैं कि अगर मेरी विधानसभा में सीटें बढ़ी तो हम लोकसभा में भी कुछ करके थोड़ा दिखाएं और ये जताएं कि उत्तर प्रदेश में हम खत्म नहीं हुए, उत्तर प्रदेश में हम मजबूती से सड़क पर आएंगे और लड़ेंगे।
हम्म।
तो ये चुनाव अखिलेश जी के लिए बहुत प्रतिष्ठा का चुनाव और उसी तरह से बीजेपी के लिए भी प्रतिष्ठा का चुनाव, उससे ज्यादा अखिलेश जी के लिए तो चुनाव बड़ा ही, और इसमें शिवपाल जी की जो क्रॉस वोटिंग की बात है, इसकी संभावना मुझे शून्य की तरह नजर आती है, एक परसेंट नजर आती है कह लीजिए, उससे ज्यादा नहीं।
हम्म। अच्छा, प्रशांत, प्रशांत आपको भी लगता है कि एमएलसी चुनाव में शिवपाल अखिलेश का ही साथ देंगे? क्योंकि अखिलेश यादव की तरफ से जब ये स्टेटमेंट दिया गया था कि समाजवादी पार्टी के वो विधायक नहीं है, जब विधायकों की बैठक बुलाई गई थी, याद होगा आपको चुनाव के तुरंत बाद,
अ, उसकी अ,
हाँ नहीं नहीं सुषमा जी, सुषमा जी, सुषमा जी एक एमएलसी चुनाव की नहीं हम बात कर रहे थे, हम लोकसभा चुनाव की बात कर रहे थे, सॉरी हम लोकसभा चुनाव, हाँ हमने क्रॉस वोटिंग की जो बात की लोकसभा चुनाव की है, सॉरी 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 मैं लोकसभा चुनाव की बात कर रहे थे कि लोकसभा में उन्होंने अलग नीति अपनाई है जो तेईस तारीख को वोटिंग, उसकी हम बात कर रहे थे, हम
तब ये सहयोगी सहयोगी दल के, हाँ अच्छा, आपने क्रॉस वोटिंग, हाँ वही मैं हैरान थी विमल जी की, हाँ हाँ ठीक, लोकसभा चुनाव, खैर उन, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है प्रशांत
एक बड़ी अपडेट एक
विधानसभा की,
प्रशांत
बड़ी
विधान परिषद की
लेकिन
अपडेट
बात नहीं कर रहे।
ठीक है,
यहाँ पर आ गई है सुषमा, एक बहुत बड़ी अपडेट यहाँ पे आ गई। बीजेपी ने अपनी लिस्ट जारी कर दी है अ, जो अ, क्या नाम है एमएलसी के चुनाव के लिए।
हाँ जी, अच्छा अच्छा,
अपर्णा यादव का नाम उसमें नहीं है, उसमें नाम है केशव प्रसाद मौर्य डिप्टी सी एम जो कि उम्मीद थी, चौधरी भूपेंद्र सिंह जो कि उम्मीद थी, दयाशंकर मिश्र दयालु जिनको मंत्री बनाया गया जो कि उम्मीद थी, जे पी एस राठौर मंत्री बनाए गए उम्मीद थी, नरेंद्र कश्यप, जसवंत सैनी, दानिश आजाद अंसारी मंत्री बनाए गए जो कि उम्मीद थी, बनवारी लाल दोहरे और मुकेश शर्मा, ये, अ, दो नाम और हैं और जो कि नौ नाम इसी तरह यहाँ पे पूरे हो जाते हैं।
प्लीज नाम बताइए। नहीं है, हाँ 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 हम्म
तो अपर्णा यादव का नाम इसमें नहीं है, तो शायद आपके दर्शक को जवाब मिल गया होगा जो मैं कह रहा था थोड़ा इंतजार करिए और थोड़ा मुश्किल भी है।
हाँ
अ, तो ये अब क्लियर हो गया है, बीजेपी ने भी अपनी लिस्ट जारी कर दिया क्योंकि बीजेपी को ऑलरेडी बहुत लोग को एडजस्ट पहले से ही करना था, बीजेपी को ऑलरेडी कमिटमेंट थे उन लोग को एडजस्ट करने के, है ना।
हाँ
तो यही, यही कारण है कि अपर्णा यादव को इसमें, अ, जगह नहीं मिल पाई है।
हाँ, तो ये बड़ी खबर, बड़ी खबर, हम इसको अभी ब्रेक भी करेंगे, फ्लैश करेंगे। बीजेपी ने अपनी सूची जारी कर दी है। बीजेपी ने एमएलसी चुनाव को लेकर सूची जारी कर दी है, जिसमें केशव प्रसाद मौर्य जो लाजमी था डेप्यूटी सी एम बनाए गए हैं, उनका विधान परिषद में कार्यकाल पूरा हो रहा था, तो अब उनको फिर से यहाँ पर कैंडिडेट बनाया गया है। और कुछ नाम है जिसमें दानिश अंसारी, जिनको अचानक से जब मंत्री बनाया जाता है तो खूब चर्चाएं होती हैं कि आखिर उसके पीछे क्या स्ट्रेटेजी है, उनका नाम है। दयाशंकर दयालु का नाम है। इसके अलावा और कौन से नाम है, एक बार फिर से प्रशांत हमें बताइए।
हाँ, केशव प्रसाद मौर्य जो कि डिप्टी सी एम हैं, जसवंत सैनी और चौधरी भूपेंद्र सिंह जो कि मंत्री हैं, दयाशंकर मिश्रा दयालु, जे पी एस राठौर जो कि संगठन से आते हैं। जे पी एस राठौर का अ, संगठन से आने के बाद उनको मंत्रिमंडल में जगह मिली थी, वो इस समय सहकारिता मंत्री भी हैं। उसके अलावा नरेंद्र कश्यप, दानिश आजाद अंसारी, बनवारी लाल दोहरे और मुकेश शर्मा।
जी बिल्कुल, और यहाँ पर ये नाम है, ये नाम है जो संगठन से अचानक से मंत्रिमंडल में शामिल किए गए थे, ये वो नाम है। और इसके साथ साथ यहाँ पर जो तमाम सवाल पूछे जा रहे थे, जो तमाम आ, वो आ, बातें थी, अटकलें थी कि क्या एक बार फिर से निराशा हाथ लगेगी या अपर्णा को एक अहम जिम्मेदारी दी जाएगी, तो उसका जवाब यहाँ मिल चुका है। आ, हमारे साथ जो पैनल उससे हम बात करेंगे। अनुपम जी, अनुपम जी ये बड़ी खबर है, बड़ी खबर है और ये कहा जा रहा है कि बीजेपी की तरफ से जो सूची है उसमें एक बार फिर से एक बार फिर से नाम नहीं है अपर्णा यादव का। तो ये ब्रेकिंग न्यूज हम दिखा रहे हैं, बीजेपी ने एमएलसी चुनाव को लेकर लिस्ट जारी किया। अनुपम जी, इस पे क्या कहेंगे आप?
सुषमा जी, अपर्णा का नाम होने की हमें पहले कभी उम्मीद भी नहीं थी। इसी चैनल पे हम लोग अक्सर डिस्कशन करते रहे हैं, कासिम साहब भी कहते रहे हैं कि अपर्णा यादव कहीं से अब मतलब आपको अपने मुंह से अपने को कितनी बड़ी नेता भले बना लें।
हम्म
अब जैसे उनका वो अपना एक गोसेवा का कुछ अच्छा काम करती हैं तो उनको बहुत बड़ा वो एक जो वो उन्नाव रोड पे एक बड़ा सा एक स्थान है गो सेवा का, उनका सरकार ने उनका लाइसेंस रिन्यू कर दिया, उनको वापस सौंप
हम्म
एक अम्ब्रेला ले लो, अम्ब्रेला अम्ब्रेला।
दिया। लेकिन इससे ज्यादा आ, बहुत खूबसूरत जगह है विमल जी, आप घूम रहे हैं।
<laughs> नहीं नहीं नैनीताल में हम।
तो इससे तो इससे इससे ज्यादा अपर्णा यादव की आ, मतलब मैं कहना नहीं चाहता, इन शब्दों का इस्तेमाल नहीं करना चाहता सुषमा, लेकिन हकीकत है कि इसके अंदर राजनीतिक हैसियत उनकी नहीं है।
हम्म
अपर्णा यादव को भारतीय जनता पार्टी ने इसी चैनल पे हम लोगों ने कई बार कहा है, चुनावों के दौरान अखिलेश यादव को एम्बैरेस करने का एक इस्तेमाल किया है भारतीय जनता पार्टी ने कि देखिए साहब आपकी परिवार की अकला अपर्णा यादव को यादव यादव नहीं मानते। अपर्णा यादव कहीं से भी कोई वोट पुलर नहीं है, वोट कैचर नहीं, उनकी कोई राजनीतिक हैसियत नहीं है। अगर ऐसे में वो अपेक्षा कर रही थी या मीडिया उनका नाम चला रहा था, तो मुझे लगता है कि अपर्णा के साथ ही जाती है, वो कहीं से भी परिषद के टिकट की उम्मीदवार नहीं थी।
हम्म
और जैसा कि अभी हम लोग बात कर रहे थे कि उनको ऑलरेडी बहुत पांच पांच तो ऐसे लोगों को आपको अकोमोडेट करना है जिनको आप मंत्री बना के बैठ गए, अगर आप नहीं उनको देंगे तो उनका मंत्री पद चला जाएगा। उसके बाद आपके अपने सहयोगी दल है, आपने तो आपने अपना कुनबा जोड़ रखा है, इसमें अपर्णा यादव कहीं फिगर भी नहीं कर रही थी और सुषमा मुझे उसमें कोई आश्चर्य नहीं।
हम्म।
केशव मौर्य का भी होने वाला था ओवर, तो उनको भी करना था, सात तो आपके मंत्री एडजस्ट हो गए यहाँ पे।
देखिए
हाँ, हाँ, हाँ।
तो
देखिए सात तो मंत्री एडजस्ट हो गए तो, और अपर्णा यादव कहीं से ना दावेदार थी और ना मुझे लगता है उन्हें खुद उम्मीद रही होगी। हमको लगता है हम लोग बार बार नहीं नहीं हमको लगता है हम लोग बार बार अपर्णा यादव का नाम चलाते हैं तो हम लोग अपर्णा यादव के साथ ज्यादती कर रहे हैं।
सोशल मीडिया और के बीच में ज्यादा है।
मुझे नहीं लगता वो खुद भी सोच रही होगी कि उन्हें विधान परिषद कोई भेज रहा है। बार बार हम उनका नाम चलाते हैं और बार बार हम उनको डिसमिस करते हैं और बार बार हमें ये कहने पे मजबूर होना पड़ता है सुषमा कि उनकी राजनीतिक हैसियत इतनी नहीं है कि भारतीय जनता पार्टी उनको इस तरह कहीं अकोमोडेट करे।
नहीं, लेकिन लेकिन सवाल यही था कि जब यहाँ आई हैं तो किस किस डील पर आए होंगे, क्यों आए होंगे? मतलब ऑब्वियसली बात है कि कुछ तो बोला गया, क्योंकि एक सवाल जब बाराबंकी वो पहुंची थी चुनाव प्रचार के लिए तो उनसे ये सवाल पूछा गया था, तो उन्होंने कहा था कि आला कमान ने मेरे लिए कुछ अच्छा ही सोचा होगा। तो अब क्या अच्छा सोचा होगा? विमल जी, विमल जी, ये जो सूची बीजेपी की हम दिखा रहे हैं, इसको लेकर आप क्या कहेंगे?
देखिए, ये जो सूची अभी आई है, ये सूची तो पहले से ही बिल्कुल तैयार थी और हमारे ख्याल से बीजेपी के चाहे घटक दल हो चाहे बीजेपी के लोग हों, सभी को मालूम था ये सूची आने वाली और इसी तरह की सूची आएगी।
हम्म।
अपर्णा जी का जहां तक नाम की बात चर्चा की आपने बात छेड़ी, तो थोड़ा बहुत ठीक है, एक आध लोग मीडिया वाले डाल देते हैं इस तरह की बात, एक हलचल पैदा करने के लिए, एक सेंसेशन पैदा करने के लिए, वह अपर्णा जी का नाम हो सकता है। लेकिन आप अगर देखिए तो जो सबसे बड़ी बात है, जो शुरू से हम लोग कहते रहे सब लोग, हम लोग डिस्कशन में, कि अपर्णा जी को लाने से ही सारा यादव वोट एक मुश्त भागता है, एक भी यादव उनके नाम पे वोट नहीं करेगा। मतलब वो तो याद जैसे कहते हैं चिढ़ा दिया यादव को और पूरे यादव कुनबे को एक कर दिया, वोट की हम जहां तक बात कर रहे हैं।
हम्म।
तो इस चीज का एहसास बीजेपी को भी है, इस चीज का एहसास अपर्णा जी को है कि नहीं है तो उनका अपना व्यक्तिगत सोच होगी। लेकिन यहाँ इस सूची में अगर वो जैसा अभी अनुपम जी भी कह रहे थे, बाकी लोग भी कह रहे थे, इसमें अगर उन्होंने उम्मीद रखी थी, उम्मीद तो जरूर रखी होगी, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन गुंजाइश बिल्कुल भी नहीं थी। और इसका बार बार नाम चलाने से फिर क्या होता है, लेकिन उनको नाम चलना चाहिए ना भाई। आजकल क्या है, देखिए, जो दिखता है वो बिकता है, जिसकी नाम की चर्चा होगी उसी के बारे में हंगामा होगा, जो पीछे से बैक डोर से काम करेगा उसकी बहुत चर्चा नहीं होगी।
बिल्कुल।
तो इसलिए वो चर्चा होने से क्या है कि आपके नाम का पर्चा फिर उड़ता रहता है हवाओं में।
हम्म, हम्म।
ये बात अलग है कि उन पर्चों को उड़ करके ना जाने कौन सी मंजिल मिले, ये तो वक्त तय करता है। लेकिन आने वाले समय में भी कोई इतना बड़ा नाम नहीं है कि जिससे कि बीजेपी में बहुत कुछ होने वाली हलचल। बीजेपी अपने आप में इतनी बड़ी जहाज हो गई है, इसमें इतने लोगों को इतना ज्यादा एडजस्टमेंट और सारी चीजों की जरूरत है, और बीजेपी का कुनबा भी बड़ा होते चला जा रहा है।
हम्म।
और अब बीजेपी ने भी ये समझ लिया है कि अब कुनबे में जोड़ने से बेहतर है कि जो अपने ग्रास रूट वर्कर हैं पहले उनको भी चुने, उनको भी थोड़ा तवज्जो दें, नहीं तो आने वाला समय अब देखिए दिन ब दिन अब कठिन हो रहा है, चाहे सत्ताधारी दल हो चाहे विपक्ष हो, हर आदमी चाहता है कि मेरे बीच के लोग आए और जो हमारे साथ इतना त्याग किए हैं उनको तवज्जो दी जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इस लिस्ट की तो पहले से ही एक रूपरेखा तैयार थी, इसमें कोई नया एडजस्टमेंट नहीं है, ना कोई नया नाम है।
ये हम जरूर कहेंगे। मुकेश शर्मा चाहिए, जो भी नाम अभी आए सब पहले से ही तय थे। और जहां तक अपर्णा जी की बात है, इनको अभी जैसे आई हैं, ठीक है प्रचार है, नाम आजकल प्रचार से भी बहुत कुछ होता है, लेकिन अभी बहुत मेहनत की और बहुत तपस्या की जरूरत है बीजेपी में अपनी एक जगह बनाने के लिए।
हम्म। हम्म।
जी जी
अच्छा, तो यहाँ प्रशांत प्रशांत ये लेकिन जो बीजेपी की है तो जो पहले से ही संभावित था कि जो भाई मंत्री बनाए गए हैं उनको कहीं तो एडजस्ट किया जाएगा, नहीं तो वो मतलब टेक्निकली वो फिर कैसे रहेंगे, तो उनको तो कहीं एडजस्टमेंट था और एमएलसी का चुनाव ही उसके लिए था।
इस लिस्ट को देख के कुछ इस लिस्ट को देख के कुछ भी ऐसा सरप्राइजिंग नहीं नजर आ रहा है, नथिंग सरप्राइजिंग इन it.
हम्म हम्म
और मैं फिर से पढ़ रहा हूँ list: Keshav Prasad Maurya, Jaswant Saini, Chaudhary Bhupendra Singh, Dayashankar Mishra Dayalu, J P S Rathore, Narendra Kashyap, Danish Azad Ansari, Banwari Lal Dohre और मुकेश शर्मा। मुकेश शर्मा को लेके एक बार एक कंफ्यूजन है शायद, क्योंकि मुकेश शर्मा लखनऊ के नगर अध्यक्ष भी हैं, या ये वो मुकेश शर्मा है या दूसरे हैं, ये एक बार चेक करना पड़ेगा।
हम्म मुकेश शर्मा, हाँ हाँ
और शायद वही है जो मेरे सोर्स ने अभी जो
हाँ
लखनऊ लखनऊ
लखनऊ के जो उनके नगर
हाँ लखनऊ, हाँ हाँ
लखनऊ हाँ।
अध्यक्ष हैं, तो कहीं ना कहीं संगठन के इन लोगों को तब भी, भी प्रेफरेंस दी है रेदर देन बाहर से आए किसी को चुनाव, क्योंकि चुनाव से से पहले शत्रुघ्न प्रकाश जो कि काफ़ी सीनियर एमएलसी रहे हैं और उनकी उम्मीद थी कि उनको बीजेपी दोबारा से भेज सकती है, तो उनको अभी नाम इसमें नहीं है, अपर्णा यादव का भी नहीं है। अब देखिए क्या रहता है, क्या कमिटमेंट अपर्णा से हुआ था, अभी तो आने वाला वक्त बताएगा। हो सकता है किसी आयोग या कहीं एडजस्ट करे पार्टी कहीं ना कहीं, क्योंकि जब आप सत्ता में होते हैं तो तमाम जगहों पे एडजस्टमेंट करने का स्कोप भी रहता है। लेकिन फिलहाल आ, सदन के अंदर तो अपर्णा यादव जाती हुई नहीं दिख रही है।
हम्म।
और भी तमाम लोग दूसरे दलों से आए, वो जो सदन तक पहुंच भी गए तो वो मंत्रालय तक नहीं पहुंचे। तो ये चीज़ें बीजेपी में इतनी जल्दी किसी को जगह मिल जाए, इतनी जल्दी ही आपको एक वो पोजीशन मिल जाए जो आप चाहते हो, इतना आसान नहीं, क्योंकि ऑलरेडी बीजेपी के पास बहुत सारे कमिटमेंट्स है, बहुत सारे लोगों को उनको एडजस्ट करना है। और खास बात बीजेपी की ये भी है कि वो अपने संगठन के लोगों को कहीं ना कहीं एडजस्ट कर देते हैं, चाहे मंत्रालय में हो चाहे एमएलसी के थ्रू हो। ये चीज़ कहीं ना कहीं ये दिखाती है कि बाहरी को बाहरियों को तवज्जो चुनाव के वक्त भले दे देते हो कि आप आ जाइए, आपके जाति समीकरण ये हैं, ये हैं, वो है, परसेप्शन बनाने में मदद मिल जाती है, लेकिन अंदर के लोग का भी एडजस्टमेंट बीजेपी में होता है। तो ये एक पॉजिटिव चीज़ बीजेपी के की के लिए कही जा सकती है। लेकिन हाँ, हम अपर्णा समेत तमाम नामों को समर्थकों को निराशा जरूर।
अच्छा, अब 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 जरा अब जरा अब जरा अभी ऑफिशियल ऑफिशियल सूची अभी उनकी नहीं आई है अखिलेश यादव की, लेकिन जो सब तय है, क्योंकि अभी हमने अपने रिपोर्टर से बात की थी सहारनपुर वाले से, तो उन्होंने कहा था कि शाहनवाज खान जो है वो नामांकन करने के लिए भी थोड़ी देर पहले हमारी बात हुई तो बोले थे कि वो पहुंच रहे हैं।
हाँ, उनका तय है लगभग। हम्म।
हाँ हाँ जी,
उनका भी लगभग तय ही है, मतलब इमरान मसूद टीम में नहीं है, तो ये चार लोग।
हाँ तय ही है। ऑफिशियल ऑफिशियल सूची बस खाली उनकी नहीं है, लेकिन अगर हम दोनों को कंपेयर करें, अभी उनके वो चार नाम और इधर ये नाम है, तेरह में से नौ तो इनके जाने हैं और चार उनके जाने हैं, तो इन नामों को देखकर और उन नामों को देखकर जो वहां पर जातीय समीकरणों को, क्षेत्रीय समीकरणों को बैठाने की कोशिश की गई है, उस लिहाज से इसको कैसे देखें? क्या जो पहले कोशिश थी उसी को आगे बढ़ाया गया और कुछ एफर्ट नहीं पहले ही आपने कर लिया जो एफर्ट करना था, वो जो आप मंत्रिमंडल का गठन कर रहे थे तो बैलेंस मेंटेन कर लिया आपने पहले?
हाँ, निश्चित तौर पे अ, बैलेंस मेंटेन इसमें किया है और बीजेपी के को के पास और ऑप्शन भी नहीं था, क्योंकि आपको मंत्रालय आपने पहले दे दिया, अब आपको उनको एडजस्ट करना ही था। आप चाहे एक जिले से चार लोग आ जाएँ, तीन लोग आ जाएँ। मैं उदाहरण के तौर पे आपको शाहजहाँपुर का उदाहरण दूंगा। आपको शाहजहाँपुर से कैबिनेट में तीन मंत्री हैं, सुरेश खन्ना हैं, जितिन प्रसाद हैं और आपके जे पी एस राठौर हैं। अब बहुत से जिलों से शायद एक भी ना हो। कानपुर से अगर आप देखा जाए तो कान, कानपुर देहात से आपके सचान जरूर आते हैं, लेकिन कानपुर जिले से एक मंत्री नहीं बना। कानपुर से मतलब कैबिनेट की बात करें क्योंकि महाना जी तो स्पीकर बन गए। ऐसे लखनऊ से आप ब्रजेश पाठक को मान सकते हैं कि ब्रजेश पाठक मंत्री हैं, लेकिन बहुत सारे जिलों से जैसे रायबरेली से दिनेश प्रताप सिंह को आपको राज्य मंत्री <clears throat> स्वतंत्र प्रभार पहले सांसद की बना दिया जाएगा, उसके बाद ये हुआ था कि राज्य मंत्री बनाया जाता है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं, फिर कैबिनेट मंत्री बन गए वो।
कमेंट्स प्रशांत, कमेंट शुरू हो गए अपर्णा यादव को लेकर, कमेंट शुरू हो गए।
अच्छा, कमेंट आ रहे हैं।
अनुराग सिंह यादव कह रहे हैं अपर्णा यादव ना घर की रही ना घाट की रही।
तो मैं अपनी बात पूरी हाँ, तो मैं पूरी कर लूँ बात अपनी कि मैं जिले वाइज बता रहा था कि बीजेपी में अब ऐसा नहीं, रिप्रेजेंटेशन सबका है, लेकिन कुछ जिलों में शाहजहांपुर का मैंने आपको उदाहरण दिया, तीन मंत्री कैबिनेट में आ गए, कुछ जगह सिर्फ एक राज्य मंत्री आया हुआ, कुछ जगह से सिर्फ एक कैबिनेट मंत्री आया हुआ।
हाँ, हाँ।
तो बीजेपी के पास अभी फिलहाल इस पर फोकस करने का टाइम नहीं इतना शायद, क्योंकि उनको एडजस्ट करना था अपने लोगों को, तो वही लिस्ट में दिखा है और सारे मंत्री एडजस्ट हो गए उनके और संगठन के व्यक्ति को भी जगह मिल गई है। बाहरियों के लिए थोड़ा निराशा है, अब इंतजार करने के अलावा उनके पास और कोई ऑप्शन नहीं है। आखिरी में एक चीज जोड़ना चाहूंगा, जब मैंने समाजवादी पार्टी पर एक स्टोरी की थी तो वो एक मेरी किसी से बात हो रही थी अखिलेश यादव के करीबी की एक व्यक्ति से, तो ये बात हुआ था कि क्या लग रहा है चांस कि शिवपाल जी की अलग होने से था पार्टी के भीतर से, उन्होंने कहा था टर्म सॉल्यूशन भैया ने ढूंढ लिया है, मतलब लॉन्ग टर्म मतलब अखिलेश यादव के लिए, क्योंकि अब अब, अब शिवपाल यादव भी अलग हैं और शिवपाल यादव भले ही लोग मतलब ये बात सच है कि भाई वो सीनियर लीडर हैं, उनकी पकड़ है, लेकिन एक बार आप पार्टी के सिस्टम से अलग हो जाते हैं, अपनी पार्टी बना लेते हैं, तो वो बात नहीं आती है।
जी जी हम्म हम्म
और यही अपर्णा यादव अब उधर चली गई हैं, तो अब बीजेपी उनको किस तरह से एडजस्ट करती है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा।
हम्म हम्म
लेकिन अब अखिलेश यादव ने कहीं ना कहीं पूरी तरीके से इन लोगों को कहीं ना कहीं दूर का मतलब दूरगामी परिणाम को ध्यान में रखते हुए ही ये अलग किया है, या ऐसे हालात।
हम्म ठीक है। अब आप देखिए, अब यहाँ दानिश आजाद दानिश आजाद जिनको अचानक से मंत्री बनाया गया और एमएलसी में उनको टिकट दिया गया, उनको भेजा जा रहा है। हालांकि ये एक औपचारिकता थी ये, क्योंकि आप टेक्निकली मंत्री नहीं रह सकते अगर दोनों सदनों में आप छह महीने के भीतर आपकी किसी भी एक सदन में अगर आप सदस्य ना हो तो नहीं रह सकते, इसलिए दानिश आजाद को भेजना तय था एमएलसी। लेकिन यहाँ एक दर्शक सवाल पूछ रहे हैं कि Danish Azad Ansari will give advantage in Azamgarh for B J P, क्या बीजेपी को इससे फायदा मिलेगा? अनुपम जी, ये सवाल आपसे, जवाब आप दीजिए।
देखिए सुषमा, अभी तक एक सभी तकरीबन सभी राजनीतिक पार्टियों का एक चलन रहा है, वो शेख सैयद पठान इस तरह के जो मुस्लिम कम्युनिटी से लोग आते हैं उन्हीं को नॉमिनेट किया जाता है बड़ी बड़ी बॉडीज में, उन्हीं को एम एल सी एम पी और उनको ऊपर इस तरह जहाँ खास तौर से वहाँ जहाँ पार्टी का विशेषाधिकार होता है, जहाँ पे आप सीधे जनता के पास नहीं जाते, वहाँ पे ऐसे लोगों को तवज्जो दी जाती है। पिछले कुछ समय से भारतीय जनता पार्टी मुसलमानों के बीच में पसमानदाओं पे दांव लगा रही है। दानिश आजाद अंसारी उसी एक एक्सपेरिमेंट का हिस्सा है। इसमें दो राय नहीं कि अभी दानिश आजाद अंसारी की ये हैसियत राजनीतिक हैसियत नहीं है कि वो अपनी बिरादरी के वोट भारतीय जनता पार्टी को छुटपुट की बात नहीं करता दिला सके। लेकिन जैसा कि हम भारतीय जनता पार्टी और आर एस एस के बारे में जानते हैं, बीस बीस साल पच्चीस पच्चीस साल का इनका गेम प्लान होता है। तो आप मान के चले कि जो हम लोग अक्सर यहाँ बात करते रहते हैं कि पसमानदा आंदोलन के बारे में, वो पसमानदा आंदोलन भाजपा द्वारा समर्थन पा रहा है। पहली बात, जैसे कि आप ये देखें कि अभी हम देख रहे थे, अभी ये प्रशांत बहुत अच्छा बता रहे थे कि साहब नौ में से सात लोग तो उनको मंत्रियों को एडजस्ट करना था, रह गए दो लोग रह गए। अब वो जो दोहरे को आप देखें वो कन्नौज से लेके आए हैं। अब कन्नौज को आप देखें वो अखिलेश की पारिवारिक सीट मान के चल रहे थे, वो रहे, डिम्पल रही, लेकिन कन्नौज से एक बार उन्होंने अखिलेश को हटा दिया है, वहां पर उनको हरा दिया है। अब वो चाहते हैं कि उस अब, अब वो दोहरे को लाके कन्नौज का पूरा दलित वोट बैंक साथ है, जैसा सुशील आनंद को लाके अखिलेश यादव आजमगढ़ में दलित वोट की तरफ देख रहे हैं, जो मिलना अभी भी मुश्किल है, वो कन्नौज अच्छा दलित वोटों के साथ भाजपा का एक बहुत अच्छा एक तालमेल बनता रहा, हर चुनाव के साथ वो उनका परसेंटेज बढ़ता जा रहा है। दोहरे वाला भी उसमें मुकेश शर्मा के बारे में मैं बहुत नहीं जानता, प्रशांत बेहतर बता पाएंगे लखनऊ में, लेकिन दानिश आजाद अंसारी जैसे लोग अभी कम से कम इस स्थिति में नहीं है कि आजमगढ़ नहीं, वो अपने होम टाउन में भी हमको लगता है कि भाजपा को कोई खास समर्थन दिला पाएंगे, इससे मुझे बिल्कुल भी भरोसा नहीं है। लेकिन यही लोग समय के साथ बड़े नेता बनेंगे और भाजपा के लगाए हुए दांव, भाजपा कम से कम उम्मीद कर रही है कि आने वाले सालों में वो पसमानदा आंदोलन के आधार पर भारत मुसलमानों के बीच से अपना एक अलग वोट बैंक प्राप्त कर पाएगी।
अब इसी इसी सवाल का जवाब आपसे अगर हम पूछें विमल जी कि आ, क्या वाकई में दानिश आजाद के तौर पर पसमानदा वोटर्स को अपनी तरफ करने की जो कोशिश की जा रही है यहाँ पर, उसमें क्या कामयाबी मिल पाएगी? क्योंकि आजमगढ़ वहां पर मुस्लिम आबादी बहुत डिसाइडिंग, बहुत बड़ा डिसाइडिंग फैक्टर, निर्णायक एक भूमिका में रहती है।
देखिए, दानिश अंसारी की जहां तक बात है, जैसा अनुपम जी ने बोला बिल्कुल ठीक है, लेकिन पसमंदा का जो एक वोट होता है, पसमंदा समाज जो है मुसलमानों में एक बहुत बड़ा इनका एक वोट का वर्ग है। इसकी राजनीति बिहार में बहुत प्रैक्टिकली नीतीश कुमार जी ने बड़ी सफलतापूर्वक इसको किया था। उसी की एक तरह से एक रिप्लिका यहाँ पर बीजेपी की कोशिश है पसमंदा समाज की धीरे धीरे उसमें अंदर बेस बनाना। शुरुआत तो उन्होंने की है, लेकिन इसमें अभी बहुत समय लगेगा कि अगर वो वोट शिफ्ट करा करा पाए। और जहां तक उनके गृह क्षेत्र की या गृह जिले की, गृह जनपद की भी अगर हम बात करें दानिश अंसारी की, तो वहां से भी अगर वो कुछ वोट शिफ्ट करा लें तो उनके लिए बहुत कामयाबी होगी, जिसकी संभावना नगण्य है। हम तो साफ शब्दों में कहेंगे नगण्य है, जिसकी संभावना जीरो की तरह ही मानते हैं, क्योंकि वहां से आजमगढ़ का समाज कुछ इस, इस तरह से व्यवस्थित है, कुछ समाज में इस तरह से बटा हुआ है कि वो दानिश अंसारी,
विमल जी का कनेक्शन टूट गया है, लेकिन अब हम बात कर रहे थे तो दोनों ही तरफ से कैंडिडेट्स। जी विमल जी वापस आ गए। जी
हाँ, तो मैं ये कह रहा था कि दानिश अंसारी जी का जो ये दांव है बीजेपी का, ये बहुत लॉन्ग टर्म प्लानिंग के साथ है। जैसा अनुपम जी कह रहे थे कि जो भी ये लोग काम करते हैं पंद्रह बीस साल के आगे की नीति सोच करके करते हैं। अभी फिलहाल इस चुनाव में अंसारी समाज या पसमंदा समाज के वोट को शिफ्ट कराना ये तो बिल्कुल बहुत ही कठिन होगा और एक तरह से बहुत मुश्किल होगा, जिसमें संभावना बहुत क्षीण है। और इससे क्या होगा, एक शुरुआत जरूर होगी, लेकिन इस शुरुआत को, इस, इस फूल को, इस पौधे को, बीज को बनने में, एक निकलने में एक तना, इसमें एक कड़ी और एक पत्ती निकलने में बहुत, उसमें भी बहुत लंबा समय है। तो आजमगढ़ की जो राजनीति है बीजेपी बहुत अच्छी तरह समझती है, शुरुआत कर दी है, लेकिन इस शुरुआत का फल तो अभी बहुत वर्षों में आएगा उनके सामने। और जो जिस तरह से दोहरे जी का और सब चीज का जिस तरह से लाया गया, तो उस पर तो एक चीज तो बीजेपी ने फोकस कर दिया है कि भाई जो वोट बीएसपी का शिफ्ट हुआ था उस वोट को कैसे कंसोलिडेट करना है, तो ओबीसी की तरफ, एससी की तरफ उनका विशेष ध्यान है। और एक तरफ से पसमंदा समाज को लेकर के धीरे धीरे मुस्लिम वोट में भी फिल्ट्रेशन का प्रोसेस है, जिसमें समय लगेगा, लेकिन एक शुरुआत तो कर दी है बीजेपी ने।
ठीक है, तो यहाँ पर हम चर्चा कर रहे थे कि अखिलेश यादव में जो दांव चला है वो कैसा दांव है, क्योंकि नाराजगी भी बताई जा रही है, और ओम प्रकाश राजभर की, केशव देव मौर्य की भी नाराजगी है।
जी जी सुषमा जी।
लेकिन इन सबके बीच में जो और एक और बड़ी खबर आ गई, खबर आ गई बीजेपी की सूची की। बीजेपी ने भी अपनी लिस्ट जारी कर दी है और देखिए बीजेपी ने यहाँ केशव प्रसाद मौर्य, दानिश आजाद, इनको मौका दिया है, टिकट दिया है। बनवारी लाल दोहरे, मुकेश शर्मा का नाम है, इसके साथ साथ नरेंद्र कश्यप, जसवंत सैनी और दयालु का नाम है, दयाशंकर मिश्रा दयालु का नाम है यहाँ। और यहाँ पर ये समझना जरूरी कि सात मंत्री थे, सात मंत्री थे जिनको दोनों सदनों में से किसी सदन का सदस्य होना जरूरी था। उनके पास फिलहाल या तो एमएलसी थे तो उनकी उनका कार्य कार्यकाल खत्म हो रहा था, या फिर वो संगठन के थे, वो दोनों सदनों में से किसी का हिस्सा नहीं थे, तो इसलिए जरूरी था उनको एमएलसी के लिए भेजना। और यहाँ अगर गणित को देखिए तो तेरह सीटों के लिए बीस जून को मतदान होना, जिसमें से अगर हम आंकड़ों को देखें, क्योंकि ये नंबर गेम होता है, उसमें नौ सदस्य जो हैं वो बीजेपी के विधान परिषद जाएंगे, अपर हाउस जाएंगे, ये तय है नंबर्स के अकॉर्डिंग। और सपा के चार सदस्य विधान परिषद जा सकते हैं। तो सपा के जिन चार सदस्यों की हम बात कर रहे हैं उसमें जो है एक दलित, एक मुस्लिम पर दाम लगाया जा रहा है। दलित के तौर पर जो हम बता रहे थे सुशील आनंद जो कि आजमगढ़ के हैं, उसके साथ मुस्लिम के तौर पर सहारनपुर यानी पूर्वांचल से आप पश्चिमी उत्तर प्रदेश आ जाइए तो सहारनपुर से आजम खान के करीबी, आजम खान के करीबी शाहनवाज खान, सरफराज खान के बेटे, उनका नाम यादव के तौर पर मैनपुरी के करहल सीट, जहां से पहले जो विधायक थे जिन्होंने अपनी सीट अखिलेश यादव को दी थी, उनके बेटे मुकुल यादव का नाम, गैर यादव ओ बी सी जो बहुत महत्वपूर्ण रहा, जिसकी घेराबंदी करने की कोशिश अखिलेश यादव ने विधानसभा चुनाव में खूब की, उसमें जो है स्वामी प्रसाद मौर्य। लेकिन एक और जो अहम बात इसमें निकल कर आती है, आजम खान फैक्टर। प्रशांत, आजम खान फैक्टर हम देख रहे हैं कि रामपुर बाई इलेक्शन की बात करें तो उनके नजदीकी को टिकट मिला है, परिवार से नहीं लेकिन उनके नजदीकी को टिकट मिला।
थोड़ा सा गर्म पानी दीजिए।
वहीं दूसरी तरफ एमएलसी इलेक्शन में जो कैंडिडेट बनाए जा रहे हैं, जिनका नाम चल रहा है, जो अभी नॉमिनेशन भी हमारे सहयोगी बता रहे थे करने जा रहे हैं, शाहनवाज खान, शाहनवाज खान आजम खान के करीबी, तो क्या माना जाए कि आजम खान को मना लिया गया अखिलेश यादव की तरफ से इस तरह से कि कपिल सिब्बल को राज्यसभा भेज दीजिए, उनके किसी पसंद के कैंडिडेट को रामपुर लोकसभा उपचुनाव में लड़वाइए, एमएलसी में भी उनके एक कैंडिडेट को उनके करीबी को पहुंचाइए विधान परिषद में।
इसके अ, इसके रिएक्शंस भी आने लग गए हैं। एक मैं पोस्ट पढ़ रहा हूँ सोशल मीडिया पे, किसी वर्कर का ही है शायद उनकी पार्टी के या किसी उनके हमदर्द का ही है, जो पार्टी की तारीफ़ तो ज़रूर करी है, बट ये क ये लिखा है कि पूरी पार्टी आज़म खान के कदमों पर लौट गई है।
हाँ।
<chuckles> ये मतलब उनका कहीं कहना है कि आज़म खान का जो प्रेशर पॉलिटिक्स है वो कुछ ज़्यादा पार्टी पर हावी हो रहा है। तो तमाम तरह के अ, और भी मुझे एक इन पार्टी पार्टी के एक नेता ने भी ऑफ रिकॉर्ड इस बात को मतलब संकेत दिए हैं कि ये ची एकदम से मतलब उनकी अ, पूरी तरीके से हर चीज़ में उनकी मान लेना कोई अच्छा संकेत नहीं है।
हम्म
कहीं न कहीं इमरान मसूद भी यही बात कहना चाह रहे थे जो मेरी कल उनसे बातचीत हुई। अ, क्योंकि इमरान मसूद बड़े नेता हैं तो कॉम्पिटिशन भी बड़े को बड़े से ही होता है।
हम्म हम्म
तो ये भी कहीं न कहीं बात रही होगी कि भई आज़म खान के व्यक्ति को भेजा जा रहा है और इमरान मसूद को नहीं भेज भेजा जा रहा है।
हम्म
इमरा जबकि इमरान मसूद को लाया गया था कुछ सोच समझ के ही इमरान मसूद आए थे और रुके रहे थे। शायद कुछ ना कुछ तो कहा गया होगा, कुछ ना कुछ कमिटमेंट उनको दिया गया होगा। उन्होंने चुनाव के दौरान भी कोई डिस्टर्ब नहीं किया और उन्होंने अ, कोई ऐसा बयान नहीं दिया पूरे चुनाव भर में जिससे सपा को कोई नुकसान हो।
हम्म हम्म हम्म
तो ऐसे में अब उनके साथ ऐसा नहीं हुआ, उनके साथ ऐसा नहीं होने जा रहा, तो कहीं न कहीं एक दर्द दिल में रह जाता है और पार्टी के भीतर भी ये चीज़ें लोगों को समझ में आ रही हैं कि अ, <clears throat> कि आज़म खान की अभी भी मतलब चल रही है।
हम्म हम्म हम्म
हालाँकि आज़म खान ने अपने परिवार से इस बार किसी को नहीं लड़ाया चुनाव में, लेकिन अ, लेकिन सिब्बल चले जाते हैं और आप एमएलसी में भी उनका उनके आदमी की जगह अगर मिल रही है तो, तो कहीं न कहीं अभी भी समाजवादी पार्टी में आज़म खान का ग्रिप जो है वो बहुत स्ट्रॉन्ग है।
हम्म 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 हम्म
तो ऐसे में जो दूसरे खेमे हैं, उनके मन में कहीं न कहीं ये बात आ रही है कि भाई बाकी लोग को क्यों अ, जगह इसमें नहीं मिल रही, क्यों इतना प्रेशर पॉलिटिक्स में अखिलेश यादव दब जा रहे हैं।
बिल्कुल। तो इधर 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 एमएलसी के कैंडिडेट्स हैं, अखिलेश यादव के एमएलसी कैंडिडेट्स, इधर बीजेपी की लिस्ट आ गई। ब्रेकिंग न्यूज आपको दिखा रहे हैं, बता रहे हैं बीजेपी ने एमएलसी चुनाव के लिए जो सूची जारी की है उसमें सात मंत्रियों का नाम है, केशव प्रसाद मौर्य, दानिश आजाद हैं, इसके साथ साथ जो संगठन के लोग हैं उनमें भी दो लोग ऐसे शामिल हैं, बनवारी लाल दोहरे, मुकेश शर्मा, अगर यहाँ नरेंद्र कश्यप, जसवंत सैनी और जी जी जी
एक चीज़ कन्फर्म और हो गई है यहाँ पे सुषमा की अ, मुकेश शर्मा जो हैं वो वही हैं, लखनऊ के नगर अध्यक्ष हैं।
लखनऊ वाले, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ,
हाँ, तो ये चीज़ क्लियर हो गई कि संगठन के अ, हाँ, पहले पहले तो इनको टिकट देने की बात भी चल रही थी बीच में, टिकट नहीं दिए तो एमएलसी बना दिया, तो कहीं न कहीं पार्टी ने उस चीज़ का अ, रिगार्ड किया है।
नाम पहले से चर्चा में था, इनका चर्चा में था। हाँ हाँ जी बिल्कुल, हाँ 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 बिल्कुल। तो ये ये जो है बड़ी खबर बीजेपी की सूची की भी, साथ साथ अखिलेश यादव की जो स्ट्रैटेजी है उस पर उस पर भी हम बात कर रहे हैं। आशीष एक हमारे दर्शक है, वो कह रहे हैं अपर्णा को चौबीस में लोकसभा का चुनाव लड़वाएगी बीजेपी। अब देखिए विधानसभा का चुनाव, फिर विधान परिषद, और अब संभावनाएं आकर के टिकी है लोकसभा पर। आ, इस पर विमल जी मुस्कुरा रहे हैं और प्रशांत भी मुस्कुराए। विमल जी, एक एक चुनाव जैसे से बीत रहा है, अपर्णा के लिए उम्मीदें अलग अलग तरीके से उनके समर्थक खोज रहे हैं। अब इसका जवाब क्या देंगे आप? आपको लगता है ऐसी संभावना है?
देखिए, संभावना की जहां तक बात है तो राजनीति एक संभावनाओं का एक दूसरा नाम होता है, तो राजनीति में तो कुछ भी संभव है। लेकिन जहां तक हम लोग को जो वर्तमान माहौल देख करके और सारी चीजों को देख करके अभी ये चीज बहुत संभव तो नजर नहीं आती है, लेकिन अब आगे क्या होगा, बहुत आगे की ये बात हो गई।
हम्म
तो ये तो खैर जो समर्थक होते हैं उनमें जान और जिंदा रखने के लिए उनको कुछ न कुछ हवा दी जाती है, कुछ उनके अंदर का भी उत्साह को कायम रखने के लिए ये सब चीजें समय समय के हिसाब से होती रहती हैं।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन राजनीति एक संभावनाओं का एक दूसरा नाम है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन फिलहाल अभी ऐसी कोई स्थिति शून्य के बराबर ही है। और एक चीज और भी कहेंगे, जैसे अभी आपने संगठन की बात की, भारतीय जनता पार्टी में जिस तरह से संगठन के लोगों को लिया गया, तो जैसे मुकेश शर्मा जी थे, तो ये लोग ऐसे लोग हैं बीजेपी में संगठन से और इतनी मेहनत करते हैं लखनऊ में एक बैलेंस बना करके, चाहे वो कोई कितने भी खेमे हो बीजेपी की, वो सभी के बीच में एक कड़ी बन करके और सभी के लिए पूरे हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देना और एक मेहनत करते रहना बरसों से, तो एक तरह से उनका ये सम्मान हुआ है।
अच्छा।
ऐसा नहीं कि वो हकदार थे, हकदार से भी ज्यादा थे, क्योंकि ये लोग जिस तरह से श्रम करते हैं बीजेपी के लिए, प्लेटफॉर्म बनाते हैं, उस चीज का बीजेपी को बहुत अच्छी तरह से एहसास है कि अपने कार्यकर्ताओं को अब हम बहुत निग्लेक्ट नहीं कर सकते हैं।
हम्म
दोहरे जी की जहां तक बात है, दोहरे जी भी जिस तरह से गांव से लेकर के हर स्तर पे एक्टिव रहते हैं उस वोट बैंक को शिफ्ट कराने के लिए और समझाने के लिए भारतीय जनता पार्टी की सारी नीतियों को और सारी चीजों को उनके बीच ले जाने के लिए, तो ये सब चीजों के लिए देख करके, ध्यान में रख करके कई वर्षों का ये जो कहते हैं रिवॉर्ड है। और जहां तक बात अभी हम लोग आज हम, हम तीन पहलू पे जरा बात करना चाहते थे। पहला ये पहलू, दूसरा पहलू जैसे सपा की बात हो रही थी कि आजम खान साहब के कदमों में पूरी पार्टी लौट गई और इमरान मसूद साहब को प्रशांत जी बोल रहे थे तवज्जो नहीं दिया गया। और एक चीज में जो सबसे समझने की जरूरत है, देखिए अब भारतीय जनता पार्टी भी उसी पद्धति पे थोड़ा लौट रही है और सपा में भी देखिए इस चीज का था, हमने हमेशा बोला था कि आजम खान साहब कहीं नहीं जाएंगे, ना कोई तीसरा कोई दल बनाएंगे या गठबंधन करेंगे, वो जो बरगद का पेड़ समाजवादी पार्टी उनके लिए जिसको पकड़े उसी के नीचे वो बैठे रहेंगे, उसी के नीचे बैठ करके उन्होंने अपनी चीजों को अच्छी तरीके से परिवार से किसी को नहीं लाए, अपने समर्थकों को जिस तरह से किया है। जहां तक इमरान मसूद जी की अभी बात आ रही थी, ये ऐसे लोग थे जैसे कहते हैं ना, कभी-कभी अगर आपके पास कोई एक सच्चा मित्र ना हो, एक सच्चा मित्र हो तो जीवन आपका सार्थक है।
जी।
सच्चा मित्र ही नहीं आजकल लोगों के पास।
प्रशा, प्रशांत को हाँ, हाँ,
चित, चित नहीं, एक चीज सुनिए, बहुत गौर, प्रशांत जी इस पे गौर करिएगा।
हाँ।
सच्चा मित्र और होता क्या ना, वो इतने मित्र मिल जाते हैं, अलग अलग तरह का चित्र दिखाते हैं और आपके अगल बगल एक ऐसी चलचित्र चलाते हैं।
अरे तो अखिलेश यादव को मित्रों की कमी नहीं है, उनके पास तो बड़े मित्र हैं, मित्रों को खपा कहाँ पा रहे हैं, उनकी इच्छाओं को नहीं पूरा कर पा रहे हो, क्या करेंगे?
नहीं, अखिलेश अखिलेश जी की बात नहीं कर रहे, नहीं नहीं अखिलेश जी की बात अभी नहीं
हाँ।
जी, बात सुन।
कर रहे हैं हम। इमरान मसूद की बात प्रशांत जी ने उठाई थी कि किस तरह से निग्लेक्ट किया गया, निग्लेक्ट नहीं किया गया, जिस तरह से लास्ट आवर्स में वो छोड़ करके अपनी कांग्रेस पार्टी को कूद पड़े, जैसे कहते हैं ना, एक उस समय एक जोश था, एक उन्माद चल रहा था बिल्कुल कि सपा की एक हवा है, नई सपा है, नई हवा है, हवा भी थी, बिल्कुल थी हवा, लोग भी थे जो बीजेपी को वोट ना दे करके वोट करना चाहते थे।
हम्म।
हम हमेशा कहें वो ब्रिज नहीं बन पाए ना, उस तरह के लोग थे अखिलेश जी के पास। लेकिन हम अखिलेश जी की बात नहीं कर रहे हैं, हम इमरान मसूद जी की बात कर रहे हैं। उसमें एक कड़ी अभी हम जोड़ते हैं, लास्ट लाइन अभी पंच देते हैं उसमें। तो इमरान मसूद जी की जहां तक बात थी, जिस तरह से कूद पड़े, तो कूदने से क्या होता है ना, जब आपको अपने अंदर आत्मविश्वास की कमी, धैर्य नहीं रह जाता है, मानते हैं बहुत ज्यादा सत्ता में ना रहिए तो भारीपन होता रहता है, तो उसके नाते जिस तरह से कूद पड़े उसकी कीमत वो खुद चुका रहे हैं। और देखिए इसका एक उदाहरण हम देते हैं आपको। देखिए आजम खान साहब के बारे में पांच सौ हजार बार बातें हुई, छोड़ देंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, देखिए लौट के अपने आप चुपचाप एक कहते हैं ना, इसलिए राजनीति धैर्य का एक सफर है, एक आत्मविश्वास होना चाहिए और धैर्य होना चाहिए और मेहनत होनी चाहिए। उसी तरह कांग्रेस में अगर आप देखिए तो जिस तरह से कांग्रेस ने भी अपने पुराने लोगों को, एक अगर हम प्रमोद तिवारी जी का नाम ले उत्तर प्रदेश से, बहुत अच्छी तरह जानते होंगे हमारे अनुपम जी, देखिए किस तरह से ले जाके राजस्थान में उनको एडजस्ट किया।
सभी जानते हैं उनको। हाँ, हाँ, हाँ।
हाँ नहीं, मैं कहने का मतलब देखिए किस तरह से वो, ठीक है बहुत लोग आए, नरेश अग्रवाल हो, चाहे कांग्रेस टूटती गई बिखरती गई, लेकिन वो आदमी चाहे उनके बारे में बीस आरोप लगे, लेकिन वो एक जगह पकड़ के बैठे रहे। वो भी अपने आप में कांग्रेस में एक आजम खां की तरह है। और जिस तरह से देखिए इस उम्र में भी आके राज्यसभा का पद ले लिया उन्होंने, इससे सीख लेना चाहिए लोगों को, धैर्य रखना चाहिए। लेकिन अब सफर ऐसा है कि समर्थक भी और खुद व्यक्ति भी इतना जल्दी उत्सुकता में रहता है। आजकल एक होड़ लगी, भागो जल्दी पकड़ो, ये तो जो एक कंफर्ट और एक जो शालीनता और एक धैर्यता का जो परिचय है, जो नेता देता है वो लंबे दौर तक टिकता है। उसके एग्जाम्पल मुकेश शर्मा है, उसके एग्जाम्पल मुकेश शर्मा अभी पहली बार जा रहे हैं, लेकिन हम जानबूझ के उनका नाम कोट कर रहे हैं यहाँ पे।
हम्म,
उसके एग्जाम्पल आजम खान साहब है, और उसके एक जो सबसे बड़े एग्जाम्पल है सिंबल की तरह, वो प्रमोद तिवारी है।
हम्म।
कितना बड़ा उन्होंने अपना एक नेक्सस बनाया अपनी मेहनत से और जिस तरह से।
ठीक है सर, ठीक
जी जी
ठीक है। अब प्रशांत, प्रशांत यहाँ पर इमरान मसूद, इमरान मसूद क्या वाकई में ना घर के रहे ना घाट के, इनका भी वही हाल हो गया है क्या, ये कहें?
मैं अ, मुझे जब बातचीत अभी हो रही थी तो बहुत दिलचस्प, मतलब कल का किस्सा याद आ रहा था जब मेरी कल उनसे बात हुई।
हाँ।
अगर वो अगर वो लव, हालांकि वो फ़ोन पर बात हुई थी, अगर वो ऑडियो के बजाय वीडियो पे बात होती तो बड़ा, जो इमरान मसूद का तरीका है ना, मतलब जब वो इमरान मसूद किसी से खफा होते हैं और वो जब उस चीज़ को बयां करते हैं तो बड़ा अच्छा, मतलब बड़ा इंटरेस्टिंग रहता है उनको सुनना और उनको देखना।
हम्म।
कल मैंने जब उनसे कहा कि अगर आपका नहीं होता है या क्या रहता है अगर आपको फ़ोन आया, जैसे आपने बोला कि अगर फ़ोन नहीं आया तो आगे क्या रहेगा? तो उन्होंने कहा कुछ नहीं, दरी बिछ हम लोग तो दरी यहाँ पे उठा रहे हैं, यहाँ दरी बिछा रहे हैं, आगे भी दरी बिछाएँगे बैठ के, समाजवादी पार्टी की बिछाएँगे बैठ के, क्या करेंगे अब हम लोगों को तो कहीं का छोड़ा नहीं इन्होंने।
हाँ।
तो साफ-साफ निशाना था कि अ
ये तो ओवैसी वाली ओवैसी वाली भाषा हो गई कि मतलब वो ओवैसी वाली भाषा हो गई ये लग रहा जैसे।
अ, हाँ, कहीं न कहीं इशारा तो उसी तरफ था, लेकिन इमरान मसूद को कहीं न कहीं इस बात का अंदर से रिग्रेट हो रहा होगा कि वो अगर कांग्रेस में रुक जाते।
हाँ। नहीं, नहीं, तो क्या ओवैसी की उनकी भाषा अगर बोल रहे हैं तो क्या इसका भी कुछ मतलब निकाल सकते हैं आप? हाँ, अनुपम जी, अनुपम जी।
देखिए, राजनीति में कुछ भी अ, संभव है, आखिरी बात जो बोल दूँ कि राजनीति में कुछ भी असंभव नहीं है, लेकिन इस बात का रिग्रेट ज़रूर है उनको, ज़रूर हो रहा होगा कि वो जिस पार्टी में थे शायद वही होते और मुझे कांग्रेस में भी एक व्यक्ति ने ये बात बोली कि अगर इमरान मसूद शायद होते तो इमरान प्रतापगढ़ी की जगह या महाराष्ट्र से जाने वाले का नाम
हाँ।
हाँ, हाँ।
इमरान मसूद हो सकता था। तो ये बात भी मुझे कांग्रेस के ही एक एक व्यक्ति ने बोली, तो वही कई बार पेशेंस अगर आप नहीं रख पाते हैं उसका खामियाज़ा भुगतना पड़ जाता है।
बिल्कुल, बिल्कुल ठीक बोल रहे हैं।
तो ये कहीं न कहीं जल्दबाज़ी का अ, हुई है। मेरी इमरान मसूद से मुलाकात भी हुई थी यूपी चुनाव के दौरान जब वो लखनऊ आए थे तो, तो उस दौरान उन्होंने ये बात कहा था कि मैं कांग्रेस ज़रूर छोड़ रहा हूँ, लेकिन राहुल प्रियंका जी ने मुझे जितना इज़्ज़त दी है, उतना शायद ही मुझे कहीं मिले।
हम्म, हम्म, हम्म।
और वो बात अ, वो मैं फिर मैंने उनसे पूछा कि आप फिर पार्टी क्यों छोड़ रहे हैं जब आप हर बात ये कहते हैं कि कांग्रेस ने मुझे बहुत इज़्ज़त दी है। तो कहीं न कहीं ये इशारा उनका था कि कांग्रेस के पास वोट नहीं है यूपी में, हर इंसान चुनाव लड़ने के लिए मतलब जीतने के लिए क्या नाम लड़ना चाहता है।
ठीक, हाँ। हम्म, हम्म, हम्म।
अगर मान लीजिए वो लड़ते फिर हार जाते, लेकिन यहाँ आके तो उनको लड़ने को भी नहीं मिला।
हाँ, हाँ, ये तमाम बातें वो कह रहे थे।
कम से कम वहाँ लड़ते, एक बार लड़ लड़ के कम से कम इंसान का ही रहता है कि हम लड़ लिए चुनाव।
हम्म, हम्म। ठीक, हाँ।
और इमरान मसूद जैसा नेता अगर लड़ता है, चाहे किसी भी सिंबल पे लड़ता है, तो वो उसके वोट पाना
हम्म। अरे भाई, जब जब वो अपना अपने दो दो लोगों को वो जितवा देते हैं तो मतलब सहारनपुर सहारनपुर देहात की और
वो कहानी भी एक अलग है, उसपे कभी और बात करेंगे कि जितवाना फिर जीतना क्यों फँस जाता है, वो भी एक अलग कहानी है।
हाँ, ठीक ठीक है। अब यहाँ पर अनुपम जी, अनुपम जी जो सवाल था कि इमरान मसूद क्या घर के रहे ना घाट के रहे, आजम खान अपनी दावेदारी मजबूती से दिखा रहे हैं और बाकी जो सहयोगी हैं, दोस्ताना जो था, क्या वो बिखरता नजर आ रहा है अखिलेश यादव को अगर देखे तो, उनके डिसीजंस को देखे तो?
देखिए सुषमा, पहले तो मैं प्रमोद तिवारी वाली बात कह दूं। प्रमोद तिवारी पिछले कई साल से राजनीतिक बियाबान में, उसके बाद भी वो प्रियंका गांधी की हर फंक्शन, हर हर प्रोग्राम, हर प्रदर्शन में नजर आते रहे। उन्होंने वास्तव में पेशेंस की राजनीति की। उनको आजम खान से कंपेयर करना इसलिए मैं गलत मानता हूं क्योंकि आजम खान ने जिंदगी भर समाजवादी पार्टी में दबाव की राजनीति, अभी भी आप देखें जब से वो जेल से निकले उन्होंने लगातार पार्टी पे दबाव बनाया। उन्होंने अखिलेश से लंबे समय तक मिलने से इनकार कर दिया और उसके बाद आप देखते हैं कि रामपुर में भी उनके शिष्य को टिकट दिया जाता है, विधान पर, विधान विधान परिषद में भी उनका आदमी भेजा जा रहा है और राज्यसभा में भी उनका आदमी भेजा गया। तीनों जगह उन्होंने अपनी, देखिए उन्होंने अपने दबाव की, अपने समर्थन की कीमत वसूली है। उनकी एक दबाव की राजनीति रही है और प्रमोद की एक बहुत पेशेंस की राजनीति रही, पहली बात। दूसरी बात ये है, जो अभी आपने एक बड़ी दिलचस्प बात कही, जब अभी प्रशांत बता रहे थे तो आपने कहा कि तो ये ओवैसी की भाषा है।
माइनॉरिटी राजनीति, खास तौर से मुस्लिम राजनीति में वही नेता बड़ा नेता होता है जो ऑफेंसिव और बड़े उग्र लहजे में। देखिए इमरान मसूद कब से चर्चा में, बोटी बोटी जब उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी की बोटी बोटी करने की धमकी दी तो एकदम से इमरान मसूद का कद बड़ा हो गया, इमरान मसूद बड़े नेता हो गए, इमरान मसूद को बड़ी उनकी एक्सेप्टेंस। आप मुझे एक एक्सेप्शन नहीं दिखा। देखिए मोहम्मद अली जिन्ना से लेके इमरान मसूद तक मुस्लिम राजनीति में हिंदुस्तान में आरिफ मोहम्मद खान कभी सफल नहीं हुए। यहाँ पे इमरान मसूद, आजम खान, शफीकुर रहमान बर्क, नाहिद हसन, यही लोग आपको सफल दिखाई देंगे, क्योंकि वहां पे एक सर्टेन अमाउंट ऑफ एग्रेशन और सर्टेन अमाउंट ऑफ जो इन लोग का एक अंदाजे बयां है उसकी जरूरत थी। नंबर एक। नंबर दो, आजम खान मान के चलते हैं कि समाजवादी पार्टी का वो और सिर्फ वो मुस्लिम चेहरा है, और ये लेगेसी वो अपने लड़के अब्दुल्ला आजम को पास ऑन करना चाहते हैं। इसलिए जब तक आजम खान की इतनी मजबूत पकड़ समाजवादी पार्टी पे है, जब तक वो समाजवादी पार्टी को अपने दबाव में लिए हुए हैं, ना इमरान मसूद की दाल गलेगी।
जी
एक चीज और देखिए, हम लोग इतनी बात करते हैं आजम खान की, आज कितने दिन से, छह महीने सात महीने से आपको देखे नाहिद हसन भी जेल में है। नाहिद हसन के लिए आपने अखिलेश यादव को क्या आपने आवाज उठाते देखा? समाजवादी पार्टी को एक भी उसके ऊपर गैंगस्टर लगाया हुआ है, उसकी उसकी मिले कुड़क कर दी है। तो जब तक आजम खान के दबाव में समाजवादी पार्टी है, ना उसमें इमरान मसूद की दाल गलेगी ना नाहिद हसन की दाल गलेगी। और मैं डेफिनेटली मानता हूं कि इमरान मसूद का कांग्रेस छोड़ के समाजवादी पार्टी और आजम खान के, शायद उनको लगा होगा कि आजम खान बहुत लंबे समय के लिए चले गए और मैं समाजवादी पार्टी का अगला मुस्लिम चेहरा हो जाऊंगा। आजम खान लौट आए हैं और इमरान मसूद को हर लेवल पे नाकामी हासिल हो गई।
तो यहाँ यहाँ तो वही बात हो गई ना कि अगर मुस्लिम नेताओं की होड़ है तो सिर्फ क्या एक चेहरा, एक चेहरा क्या अखिलेश समझ रहे हैं कि सिर्फ उसी एक चेहरे से काम हो पाएगा, है ना?
ये अब दो ही दो ही रास्ते बचे हैं इमरान के पास, या तो घर वापसी या तो हाथी की सवारी।
हाँ, अच्छा, हाँ, हाथी की सवारी, वो उस समय भी चर्चा चल रही थी जब विधानसभा चुनाव में टिकट नहीं मिला था, तब भी चर्चा चल रही थी।
लोकसभा लड़ना है तो शायद घर वापसी का ऑप्शन ज़्यादा मतलब लगता है मुफ़ीद हो सकता है और कांग्रेस भी कहीं न कहीं चाहती है कि वो वापस आ जाएँ कि
हाँ, तब भी चर्चा चल रही थी कि हो सकता है बी एस पी जाए। अच्छा, एक बड़ा इंटरेस्ट इंटरेस्टिंग
बिल्कुल।
नहीं, एक चीज और, एक चीज एक चीज और मैं और कहना चाहूंगा सुषमा, अगर आजमगढ़ में गुड्डू जमाली चुनाव जीत जाते हैं, अगर आजमगढ़ में गुड्डू जमाली चुनाव जीत जाते हो और दलित मुस्लिम गुड्डू एक नया एक एक्सपेरिमेंट आपको सफल होता नजर आता है, तो हम मान सकते हैं कि इमरान मसूद घर वापसी की जगह हाथी की सवारी कर सकते हैं।
हाँ, हम्म, कॉम्बिनेशन, हाथी की सवारी करेंगे। अच्छा, एक बड़ा इंटरेस्टिंग सा सवाल यहाँ पर हमारे एक दर्शक
लेकिन
इंटरेस्टिंग बात कही।
थे, वो कह रहे थे विकास यादव सिविल इंजीनियरिंग, ये कह रहे थे कि अपर्णा यादव मेनका गांधी हो गई हैं, ये बड़ा
मेनका गांधी तो खुद भी सांसद हो गए, उनका लड़का भी सांसद हो गया।
हाँ,
हाँ, लेकिन
अपर्णा गांधी, मेनका गांधी अगर हो जाएंगी, अगर
इतनी बार
पार्टी में हाशिए पर है।
अपर्णा गांधी मेनका अपर्णा अगर मेनका गांधी के स्तर तक पहुंच जाएंगी तो उनकी उनका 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 विद्रोह सफल कहलाएगा, उनका जीवन सफल कहलाएगा।
अगर मेनका, हाँ
अभी मेनका गांधी के स्तर बहुत बड़ा है, वो तो केंद्रीय मंत्री दो दो तीन तीन बार रह ली, उनका लड़का सांसद रह लिया, तो मेनका गांधी को तो जितना भाजपा ने दिया है उसका अगर एक बटा दसवां हिस्सा भी भाजपा अपर्णा को दे देगा तो बहुत बड़ी बात होगी।
अच्छा, अजीत सिंह नाम के हमारे हमारे एक दर्शक
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं।
वो दौर भी अलग था, जिस दौर में उन्होंने भाजपा जॉइन की थी वो दौर भी अलग था।
अजीत सिंह, नहीं नहीं आ, आ, आज की बात कर रहे हैं, आज आज की बात होती है ना कि आज अगर मेनका गांधी कहाँ है, आज वरुण गांधी कहाँ है, वरुण गांधी मतलब इतना ज्यादा वो उनका सफोकेशन उनको हो रहा है कि वो बार बार मतलब कंटिन्यू बार बार वो चुनाव के समय से लेके अब तक वो लगातार अपनी सरकार को घेर रहे हैं, हर एक मुद्दे पर घेर रहे हैं, हर दूसरे तीसरे दिन एक ट्वीट कर ही देते हैं।
दौर भी अलग था, दौर भी अलग।
तो आज शायद मौजूदा स्थिति को लेकर वो दर्शक हमारे पूछ रहे होंगे कि कहीं उनकी हालत वैसी नहीं कि आ तो गए लेकिन हाशिए पे पड़े हैं सिर्फ बीजेपी में। अच्छा ठीक है, अब यहाँ पर एक और दर्शक थे हमारे अजीत सिंह नाम के, वो वो भी एक बहुत इंटरेस्टिंग सवाल कर रहे थे, क्योंकि जब हमने यहाँ बात की कि दानिश आजाद जो है, दानिश अंसारी, वो कितना फायदा पहुंचा सकते हैं, तो उन्होंने कहा कि जितना फायदा जो है समाजवादी पार्टी को जो दलित कैंडिडेट है उनके वो पहुंचा सकते हैं सुशील आनंद, उतना फायदा दानिश आजाद नहीं पहुंचा सकते, उनको उससे ज्यादा फायदा नहीं होगा। तो विमल जी, आपको लगता है क्या ऐसा?
ये जिसने भी ये बोला है कि दानिश संजा, दानिश अंसारी जी, हाँ, तो उन्होंने क्या बोला कि मतलब जितना दलित वोट वो नहीं खींच सकते हैं, उस नहीं, एक बार एक बार और स्पष्ट करिए।
आज अजीत सिंह है हमारे दर्शक। हाँ नहीं, वो कह रहे हैं कि इधर दानिश आजाद हैं पूर्वांचल से जिनको बनाया गया, एमएलसी बनाया जा रहा है, और इधर सुशील आनंद हैं समाजवादी पार्टी से दलित चेहरे के तौर पर इनको भेजा जा रहा है, विधान परिषद कहा जा रहा है।
हाँ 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 हाँ
तो उनका ये कहना है कि इधर इनको ज्यादा फायदा होगा इस दलित कैंडिडेट को एमएलसी बनाने से, बनस्पत ये वो उनको मंत्री बना दिए।
हाँ, नहीं बिल्कुल ठीक कह रहे हैं वो, बिल्कुल जिसका भी ये,
यहाँ पर जो सियासत है वो आ, मुस्लिम, यादव और दलित, यही तीन है आजमगढ़ और इसके आसपास।
हाँ, तो ये ये जिसने भी एनालिसिस किया है, जो भी बोल रहे हैं, हम उनकी बात से इसलिए सहमत हैं कि दानिश अंसारी की जो स्थिति है उस बारे में मैंने पहले ही स्पष्ट कर दिया कि कितने हद तक वो फायदेमंद होंगे, उनका मैंने पूरी एक रूपरेखा खींची। और जहां तक ये जो समाजवादी का पार्टी का प्रयोग है इनको लाने का आनंद जी को, तो ये तो कुछ हद तक जरूर थोड़ा बहुत मोबिलाइज तो करेंगे ही वोट, ऐसा नहीं कि ये शून्य पे रहेंगे, ये तो जरूर कुछ ना कुछ दिखेगा। ये तो एक तरह से समाजवादी पार्टी का एक अपना एक्सपेरिमेंट है और एक्सपेरिमेंट के साथ साथ इसमें थोड़ी मेहनत भी है, वो जरूर कहीं ना कहीं से कुछ मोबिलाइज तो जरूर करेंगे वोट। वे दानिश अंसारी से इसलिए कंपेयर नहीं कर सकते, दानिश अंसारी तो एक ऐसी बीज पसमंदा समाज की एक बीज बोई गई है जिसको अभी पनपने में बहुत समय लगेगा, जिसके लिए राजनीतिक माहौल भी थोड़ा बदलेगा, तब जाकर के वो उस बीज का आपको फल दिखाई देगा।
ठीक है सर, चलिए लास्ट लास्ट हाँ लास्ट कमेंट ले लेते हैं।
लेकिन यहाँ पर ये जरूर है कि हाँ
आप आप एक संक्षेप एकदम दो टू लाइनर अगर हम आपसे जवाब मांगे।
विमल जी, कि ये दोनों ही आपने देख ली सूची। अखिलेश यादव की अगर बात करें, उनके खिलाफ बहुत नाराजगी है उनके अपनों में ही। ये कैसा आग का दरिया मान रहे हैं आप अखिलेश यादव के लिए? भले ही उन्होंने बड़ा सूझबूझ के साथ ही चार चेहरों पर आप मंथन किया हो, उनको आगे करने का सोचा हो।
देखिए, आग का दरिया नहीं कह सकते हैं, आग का दरिया अगर वो माहौल होता तो हम जरूर कहते हैं आग का दरिया नहीं है। ठीक है, कठिन और संघर्ष तो है, बहुत लोगों को निगलेक्ट भी करना पड़ा है, कुछ लोगों को एडजस्ट करना पड़ा है। तो अखिलेश जी का जरूर ये बहुत कठिन समय एक तरह से चल रहा है, लेकिन आग का दरिया इसलिए नहीं मानेंगे क्योंकि कहीं ना कहीं वो अपने प्रयोग में आने वाले समय में थोड़ा आगे निकलेंगे। प्रयोग अगर उनका सफल रहा और वो ईमानदारी से इस दौरान भी अगर लगे रहे अपने रिश्तों में, संबंधों में, जिस तरह से चाहे वो आजम खान साहब वो चुपचाप देखिए सभी मौन रहे और जब समय आता है सब एक्टिव हो जाते हैं और दबाव की राजनीति करते हैं, अपनी चीजों को निकाल लेते हैं। तो अखिलेश जी कहीं ना कहीं सबको एक तरह से सबकी बातों से थोड़ा दब भी रहे, लेकिन आग का दरिया नहीं कहेंगे, जरूर कठिन समय है उनके लिए।
अच्छा,
लेकिन जो भी डिसीजन लिया ठीक है, थोड़ा करना पड़ेगा और सबको साथ लेके चलने के लिए बहुत त्याग मेहनत तो कर रहा है इस बार, वो दिख रहा है, चाहे विधानसभा हो चाहे कहीं।
ठीक ठीक है, ठीक। अनुपम जी, लास्ट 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 जवाब, जहां से शुरू किया था उसी सवाल का जवाब संक्षेप में, टू लाइनर।
देखिए, जब आदमी सत्ता में होता है तो उसके पास ना सिर्फ बांटने के लिए बहुत रेवड़ियां होती हैं, पर जिनको नहीं भी मिलता उनके पास एक उम्मीद की किरण रहती कि आगे हमारा कुछ ना कुछ होगा। अखिलेश यादव ना सिर्फ आज लगातार दूसरे टर्म से सत्ता से बाहर हैं सुषमा, बल्कि आप ये देखें कि उनके पास राज्यसभा में भेजने के लिए भी इतने विधायक नहीं है, कोई गिनती के तीन आदमी भेज पाए। इसी तरह चार आदमी विधान परिषद में, उनके पास संसाधन कम है, उनके पास सत्ता नहीं है, तो डेफिनेटली उनके ऊपर ज्यादा प्रेशर है सबको जोड़ के रखने का, और खास तौर से इसलिए क्योंकि विधानसभा चुनावों के मद्देनजर वो तमाम लोगों को एकदम रैम्पेंटली जोड़ते गए बिना ये सोचे कि उनको वो आगे कैसे रिपे कर पाएंगे।
हम्म प्रशांत, कोई और अपडेट है या फिर बस खत्म करें?
अ, अ, कोई बड़ी अपडेट फिलहाल नहीं है, जो बड़ी अपडेट थी वो सामने है और अब क्लियर हो गया है नौ और चार, जो कि उम्मीद है यही रहना है।
हाँ।
तो ऐसे में कहीं ना कहीं ये कहा जाता है कि बीजेपी ने सब लोग सारे मंत्रियों को और जिनको उनको टिकट देना था उनको एडजस्ट कर लिया है।
हम्म
अखिलेश यादव के पास क्योंकि ऑप्शंस क्योंकि बहुत लिमिटेड थे, जैसे चार लोग को भेजना है तो नाराजगी अब इमरान मसूद को भी होगी, नाराजगी राजभर को भी होगी और नाराजगी महानदर के केशव देव मौर्य को भी होगी।
हम्म और, और और जो सबसे बड़ा सवाल है, अपने दर्शकों से भी पूछना,
इसका बागा, बागी चेहरा आने वाले दिनों में दिख सकता है।
बिल्कुल सबसे बड़ा जो सवाल है कि अब आगे ओम प्रकाश राजभर क्या करते हैं, क्या कहते हैं, क्योंकि वो बोलने में तो बहुत फॉरवर्ड रहते हैं, मतलब वो ऐसा बोलते हैं कभी चुप ही नहीं रहते और ऐसे ऐसे बयान देते हैं जिसके कई सारे मायने निकलने लगते हैं। तो ओम प्रकाश राजभर क्या स्टेटमेंट देते हैं, उनका अगला मूव क्या होता है, क्योंकि पिछले काफी वक्त से वो खुद अखिलेश यादव को नसीहत दे रहे थे, आ, सदन में उनपे चुटकी भी अखिलेश यादव ने ली थी आ, जब जाति जनगणना की बात वो कर रहे थे तब आ, तब
एक बात जो अभी हुई यहाँ पर कि सत्ता वाली बात, ये बात सच है कि सत्ता में जब आप रहते हैं तो आपके पास एडजस्ट करने के ऑप्शन ज़्यादा रहते हैं।
हाँ,
अखिलेश यादव ने ये अलायंस पार्टनर्स अ, काफी सारे हो गए और दूसरे दल से आए लोग भी काफी सारे हो गए, तो अखिलेश यादव अब करें तो करें क्या?
ऑप्शन ज्यादा होते ये सवाल तो प्रशांत प्रशांत तो प्रशांत सवाल तो तब भी थे जब चार सौ तीन सीटों के लिए टिकट बांटे जा रहे थे, तब भी ये सवाल थे कि इतने सारे लोगों को आप जोड़ रहे कैसे मतलब एडजस्ट करेंगे, आप उनको देंगे या अपनों को खुश करेंगे, अब कैसे मैनेज करेंगे, ये सवाल तब भी थे।
उन्होंने उन्होंने कोशिश काफी करी, तब भी उन्होंने कोशिश करी और काफी लोग को दिया भी, लेकिन वो ये कि जब आप जीतते हैं तो ये सारे सवाल उठने बंद हो जाते हैं, जब आप हारते हैं तो आपके सारे एक्सपेरिमेंट्स को गलत बताया जाता है।
हालांकि यहाँ तो कुछ हाँ हाँ एग्जैक्टली, हाँ नहीं नहीं, लेकिन सवाल तो अब सब ओम प्रकाश राजभर को लेकर है कि ओम प्रकाश राजभर क्या करेंगे, उनका क्या स्टैंड होगा, उस पर जरूर हमारे जो दर्शक है जो हमें देख रहे हैं वो जरूर अपनी राय रखें, उनको क्या लगता है। अपर्णा यादव अपर्णा यादव को लेकर भी यहाँ पर कई लोग सवाल पूछ रहे थे, लेकिन जो बीजेपी की नई सूची आई है एमएलसी चुनाव को लेकर, उसमें अपर्णा यादव का नाम नहीं है, उनको लेकर आपकी क्या राय है? तो दो तीन चेहरे जिनके ऊपर खास तौर पर अब चर्चा होगी आगे, आप जरूर अपनी राय रखिएगा। और अब फिर से जब हम जुड़ेंगे अगले लाइव सेशन में तो जरूर ओम प्रकाश राजभर की बात करेंगे और तमाम मेहमान हमारे साथ जुड़ते रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया विमल सर, अनुपम सर, प्रशांत, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया ब्रेकिंग सब तक पहुंचाने के लिए, आगे पहुंचाते रहिए ताकि हम अपने दर्शकों तक पहुंचाते रहे। और जो हम कहते हैं कि निष्पक्ष, सटीक और तेज रफ्तार में खबरें यूपी तक पर, खासतौर पर इन डेप्थ पॉलिटिकल न्यूज अगर कहीं चाहिए तो वो है यूपी तक। तो यूपी तक देखते रहिए, यूपी तक डॉट इन पर तफसील से।